अमिजान कहती थी कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लॉट के ना होंगा एक घुमनामी का समंदर है उसमें ही जाके डूप जाओंगा जिसको तो धंदा बोलता है ना क्राइम में बोल धंदा बंद कर ले वरना सांस लेना भी मुश्किल कर दो गुजरात की हवा में वेपार है साहिब मेरी सांस तो रोक लोगे लेकिन इस हवा को कैसे रोको गए तुम्हारी तराश तो दुनिया के हर पुलिस डिपार्टमेंट को है किस किस से बात करूँगा आज ये सुनकर मेरी मा कितनी खुश होती अपने हाटों से तुम्हें गॉली मार देती विस्टर मलेक आप मेरी मां को नहीं जानते थे जो धंदे के लिए सही वो सही जो धंदे के लिए गलत वो गलत देशेज्यादा कभी सोचा नहीं अब यवा की मेरी कहानी है सारी दुनिया को जो सुनानी है जटक मजबुदार को कि इस अनाटे में ट्रांसफर कर दो साहिब जहां जाता है साला नर्था बढ़ता रहता है आप मेरे ट्रांसफर कहीं भी कर सकते हैं और इसको नहीं छोड़ूँगा मैं एक दिन नाक में नकेल डाल के खीच के लेके जाऊंगो तुझे में यहां से सबूत ले आए ये ले जाए रही साजिर बनिये का दिमाग मेरा भाही के लिए रही हुँगा अमीजान कहती थी कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता जिसको तू धंदा बोलता है ना कराइम में बोले धंदा बंद कर ले वहना साज्स लेना भी मुश्किल कर दो गुजराफ की हवा में वैपार है साहिब मेरी सांस तो रोक लोगे लेकिन इस हवा को कैसे रोकोगे जो धंदे के लिए सही वो सही जो धंदे के लिए गलत मों गलत इसे ज्यादा कभी सोचा नहीं ज्यादा उंचा मत उड़, कड़ जाएगा अगर कटने का डर होता ना, तो पतंग नहीं चड़ाता, फिर की पकड़ो छटक मजबुदार को कही सननाटे में ट्रांसफर कर दो साहिब जहां जाता है साला नर्ता बिरता रहता है आप मेरे ट्रांसफर कहीं भी कर सकते हैं, रेस को नहीं छोड़ूगा मैं एक दिन नाक में नकेल डाल के खीच के लेके जाँगो तुझे में या से सबूत ले आएए ले जाएए रस घरिए बन्यक का दिमाग मिया बाहिगी ले रहेंग लेगा लुलिni उर्युजुफ अक्सर सोचा कि गैंगेश्टर अपरादियो और अंडर वर्ड पर बनने वाली फिल्मों में कुछ ऐसी बात तो जरूर है कि क्यों पूरी दुनिया भर के अनेक फिल्मेकर्स इस सैली की फिल्मों से इतने अकरशित हैं हाला कि मैं सैली की फिल्मों का जबरदस्ट पर संसक नहीं हूँ लेकिन साथ ही मुझे या कहना होगा कि मैंने मुंबई में बनी क्राइम बेस्ट फिल्में दीवार, धर्मात्मा, परिंदा, अगनिपत, सत्या, वास्तो, गैंगेश्टर, शूट आउट एट लोखंडवाला, वन्स अपान एटाइम इन मुंबई का भरपूर आनंद लिया, इन फिल्मों में फिल्म इंडिस्टी के कई सारे बड़े नाम जुड़े थे, इन फिल्मों के याद रखने योगी वैलू है, मेरे मन में एक अमित चाप छोड़ने के अलावा इन फिल्मों ने समय समय की रेत पर भी एक अमित चाप छोड़ी, रैस के बारे में जबरदस्त अटकले हैं, इस फिल्म की कहानी असल जिन्दगी से प्रेरित है, या असल जिन्दगी के किरदारों पर आधारित है, सच कहूं तो फिल्म में दिखाएगे किरदारों की परमारिकता पर टिपड़ी करने के ल उसका एक नामी गिरामी अपराद ही बन जाना, अमीर और परभावसारी लोगों में उठना बैठना, लेकिन आखिर में कानून के हाथों सब हिसाब किताब बराबर हो जाना, रैस भी ऐसी ही खाका प्लाट लाइन पेस करती है, अंतर सिर्फ हितना है कि इस से लिकी कई फिल से दर्शाया है, मेरी राए से यही इस फिल्म का मुख्याधार है, या कहने के बाद मैं स्विकार करता हूँ जो फिल्म को एक उचाई पर लेकर जाता है, ओ है सहरुख खान और नाचुतिन सिद्ध की, जिन्होंने अपने अपने हिस्से के बेहतरिन किरदार निभाय, सन 1980 क दिसकी प्रिष्ट भूम में रईस सिस्टम प्रडाली को हराने की कोशिस करता है, और अपनी सर्तों पर सफल भी हो जाता है, उद्धम सेलता के लिए उसका प्राकरतिक सुभाव और अपने लच्छों को परात करने के दोरान, कभी हार ना मानने वाले द्रड़ संकल्प ने उसे प्यार और ड्राउना दोनों बना दिया, और फिर होती है प्लिस वाले जैदीप जिसने अपरात को खतम करने और रईस के समराज को खतम करने की प्रतेग्या ली है की इंडरी, बीते हुई युक को एक बार फिर से बनाना वाकई बहुत मुश्किल काम है, लेकिन सबसे मुश्किल हिस्सा है वरतमान के दर्सकों जिने उन किरदारों और युक के बारे में कोई जानकारी नहीं है, को सामिल करना, प्रोडक्शन के बिना किसी गलती के उस युक को बहतरी धंक से बनाया है, डुलकिया और उनके लेकर की टीम ने, इस बात का पूरा ख्यार रखा क फिल्म की लिखिस समागरी इतनी सक्तिसाली हो को दर्सक तलीनिता से फिल्म का मजाले, प्रडाम सरुपिया फिल्म ना केवल 1980 के दसक की यादे ताजा करती है, बलकि आपको उन बीते दिनों को महसूस भी कराती है, और इसलिए इसके किरदारों और एप्रिशोर्स जो फिल करती मिक्ता के, लेकिन रईस के बारे में बात करें तो रईस में वास्तविक्ता और मसाला दोनों ही अच्चार जनक रूप से जोड़ा है, फिल्म की कहानी बिना जोड़के सिधे रुमान से कौन किस्से बढ़के के खेल की और रुक कर लेती है, जब चोर पुलिस की भिड बात ये है कि उन्होंने सहरुखान के करोडों परसंसकों को जरा भी निरास नहीं किया है, एक कहानी वक्ता के रुम में वह लेप लेते हैं, और लिकिस समाकरी के साथ पूरा नयाय करते हैं, और साथ ही फिल्म के हर किलदार से उनकी बेहतरिन परफॉर्मेंस को निचोड़ परफॉर्मे में कामयाब रहते हैं, फिल्म का फ़र्ष्ट हाप आपकी उत्सक्ता को खोल कर रख देता है, और फिर आप सिकंड हाप देखने के लिए ललायत हो जाते हैं, लेकिन या समस्या पैदा होती है, इंटर मिसन के बाद फिल्म की घती धीमी पड़ जाती है, और र जाने लेला में लेला और जालमा गाना पहले से दर्षकों के बीच में काफी लोगप्री हो गए थे, हाला कि लेला में लेला गाना के मातपूर मोड पर आता है, और कहानी को आगे ले जाता है, बैगराउंड इसकोर पर भहुत पादक है, विसेस रूप सिगनेशर टून ज जो अपना असर छोड़ते हैं, बनिये का दिमाग और मिया बाई की डेरिंग और अम्मी जान कहती थी कि कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता, जैसे कई डालॉक्स पहले ही दर्षकों के बीच अपनी जगए बना चुके हैं, मुझे न करियर के प्रारब में उनकी प्रुषकार योग्य परफॉर्मेंस की याद दिलाता है, नौजिद्दिन ने अपने सह कलाकार की प्रतिभा से मैच करते हुए अपनी सांदार परफॉर्मेंस देते हैं, दोनों सहरु खान और नौजिद्दिन सिद्दगी का परदर्शन आप को फिल्म की कहानी के साथ साथ किलदारों में डूबा देता है, माहिरा खान बहुत खूबसूरल लगती हैं, और पूरे आतम विश्वांस के साथ अपने किलदार को निभाती हैं, मुहम्मद जी सान अयूब की एक ठोस भूमका में पूरी त्रिस्ट डूब जाते हैं, और उदे तिके कर अपने अपने भागों में परिपोड हैं, सनी लियोन लैला में लैला आइटम नमबर में संसनी फैला देती हैं, कुल मिलाकर रईस पक्के तोर पर एक हिट फिल्म है, इसमें कोई सक नहीं है कि सेरु खान एक संसनील अभिनेता हैं, जो प्यार, मुनुहार औ और इस्टारडम सहरु को उनकी प्रारंबिक फिल्मों में प्राप्ध हुआ, वही सब कुछ एक बार फिर रईस में ही देखने को मिलेगा, इस फिल्म को हिट कराने में कुछ तत्यों का भारी योगदान है, और उनमें सामिल है नाजुदिन सिद्धी की जबर्दस परफॉ या ऐसे तसकर की कहानी है जिसके धंदे को एक सक्त प्लिस सदकारी ने चौपट कर दिया। नहीं बोलने का, सराब तसकरी के लिए पड़े छापे में उसकी अम्मी उसे बचाने जाती है, और बोलती है कि कोई धंदा छोटा या बड़ा नहीं होता, और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता, बस इसको रईस अपनी जिंदगी का मोल मंतर बना लेता है, इसके बा अपना भीजनस शुरू करना चाता है, साधिक रैस का बेष्ट फ्रेंड है, रैस अपने इंपायर का बॉस बन जाता है, पुलिस नेता हर किसी से उसकी साठ गाठ है, और उसका काम होता रहता है, लेकिन वो साथ ही साथ देसी रॉबिन हॉड भी है, चाहे उसके पड़ोसी हो महले वाले या कोई और वो कभी मदद करने से हिचक चाता नहीं है काहाणी में ट्विश्ट तब आता है जब उसकी मुलाकात इस्पेक्टर जदी मजबुँदार से होती है जिसका ट्रंसफर रइस के इलाके में होता है जदी मजबुँदार का एक इसके बाद फिल्म में चूहे बिल्ली का खेल शुरू होता है इसके बाद फिल्म में चुहे बिल्ली का खेल सुरू होता है सहरु खान की फिल्म रई साब को सतर और असी के दसक की टिपिकल मसाला फिल्मों की याद दिलाएगी जिसका हीरो बुरा काम तो करता है लेकिन वो गरीबों का मसीहावी है एक पुलिस वाला है जो गंदी राजनिती के बीज भी अपना काम इमानदारी से करता है खोबसूरत हिरोएन है और हीरो की परचाही बन कर रहती है एक वाफादार दोस्त है जो हीरो के लिए अपनी जान देने के लिए भी तयार है साथ ही कुछ बुरे लोग, सताई जनता, बेबस मा और खोब सारा एक्सन इसके अलावा हिलन की तर्च पर सनी लेउनी का एक आइटम सांग भी है जो खून खराबे के बीश सुकून देता है कहानी एट्टी के दसक के गुजरात पर बेश्ट है जहां रईस अपनी अम्मी के साथ रहता है घर की माली हालत खराब होने की वज़े से स्कूल के टाइम से ही रईस का दिमाग धंदे की तरफ आकरसित होने लगता है और वो स्कूल के बैग में सराब रखकर सप्लाई करने लगता है लेकिन बड़े होने के बाद रईस अपना खुद का धंदा सुरू करता है अपने दिमाग और डेरिंग की वज़े से उचल्द ही अवे सराब का बड़ा बिजनसमैन बन जाता है लेकिन इसी बीच ACP मजूमदार यानि नाजुदिन सिद्ध की उसके पीछे पड़ जाता है जो काफी कड़क पुलिस वाला है लेकिन रईस का धंदा रोक पाने की हजार कोसिज करने के बावजूद भी मजूमदार उसे पकर नहीं पाता इस दोरान कहानी में कई उतार चड़ावाते हैं जिन में चुनाओं दंगे बंबलास्ट जैसी कई घटनाएं दिखाई जाती है फिल्म की एंडिंग भी काफी दिल्चस्प है केयू मोहनन की सिनोमेटोग्राफिक कमाल की है बैगराउंड बहुत ही अच्छा बनाया गया है जिसकी वज़े से एट्टी के दिसक का माहुल पूरी फिल्म के दोरान बना रहता है फिल्म के सबसे बड़ी खासियत है इसके डालाक्स जो आडियंस को तालिया बजाने पर मजबूर कर देते हैं फिल्म का फ़स्ट हाप अच्छा है लेकिन इंटरॉल के बाद फिल्म की रबतार सुस्ट हो जाती है जिसे ठीक किया जा सकता था साथ ही फिल्म के एक दो गाने भी इसकी रबतार पर अस्ट डालते हैं सिर्फ सनी लेउनी पर फिल्माया गया आटम सांग ही कहानी के साथ फिल्म के सिकंड हाप को और इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता था रईस पूरी तरह से सहरुखान की फिल्म है उनका काम सांदार है नौाजुदिन सिद्गी की एक्टिंग भी बेहतरीन है फिल्म में जब भी दोनों साथ नजर आते हैं एडवेंचर बढ़ जाता है जहां एक तरफ नौाजुदिन की लिखकर लेने की स्टाइल है वहीं दूसरी तरफ सहरुखान की डालाग बोलने का अंदास कमाल का है ग्राउंड इसकोर अच्छा है लेकिन सांग में सिर्फ लैला में लैला ही कहानी के साथ फिट बैठता है यू तो फिल्म को लेकर रक सुरू से कोई ना कोई बिवाद रहा है लेकिन फिल्म में कुछ ऐसे सीन्स हैं जिन पर बिवाद हो सकता था फिर चाहे वो बोचल खाने में जानोरों को काटने का सीन हो या फिर गांधी की मूरती से चस्मा उतारने का सीन कुल मिलाकर ये फिल्म एक नए पैकट में पुराने माल की तरह है और अगर आप सहरुखान और नाजिदिन सिद्गी के फैन हैं तो आप एक बारे फिल्म जरूर देखे लंबे अरसे से रिलीज को तरस रही सहरुखान की फिल्म रही सतर और एसी के दसक की टिपकल मसाला फिल्मों की याद दिलाती है इस फिल्म का हीरो गेर कानूनी काम तो करता है लेकिन वो गरीबों का मसीह भी है इस हीरो के साथ है एक खुबसूरत हिरोईन जो हीरो की परचाई की तरह है हीरो का एक जिगरित दोस्त जो इसके लिए अपनी चान भी दे सकता है फिर एक इमानदार पुलिस ओपसर जो अपने काम को पूरी इमानदारी से पूरा करता है इन सबसे वेबस मा, अत्याचार की मारी जंता, कुछ बुरे लोग और खुब सारा एक्सन इतने मसाले के बाद एक जबदस्त आइटम नमबर जो हैलन की याद दिलाता और खून खराबे के बीच जिराहत देता है फिल्म की कहानी अस्ची के दसक के गुजरात पर अधारित है जहां रईस अपनी अम्मी के साथ रहता है गर की माली हालत बहुत खराब रहती है जिससे रईस का दिमाग सुरू सही दंदे की तरफ रहता है रईस बजबन से ही स्कूल बैक मेर सराब रखकर सपलाई करने लगता है लेकिन बड़े होने के बाद और खुद का धंदा सुरू करता है अपने दिमाग और निड़ता से अवेद सराब कारोबारी में बड़ा नाम बन जाता है सब कुछ ठीक चल रहा होता है तब ही के सेपी मजूमदार रईस के पीछे पड़ जाता है मजूमदार एक कड़क पुलिस वापसर है जो सराब के अवेद कारोबार को रोकने की कई कोश्टे करता है तमाम कोश्टों के बावजूद भी रईस उसकी पकर से आजाद ही रहता है कई उतार चड़ाओं से गुजरते हुए इस कहानी का अंत काफी दिल्चस्प होता है फिल्म का निर्देशन उंदा है फर्ष टाप काफी कसा हुआ है लेकिन सिकंड हाप में फिल्म आपको अजीव से रॉबिन हुड जोन में लेकर जाती है यहां अचानक से एंटी हिरो के ख्याल बदलने लगते हैं और वो मसीहा बनने लगता है सरपट भागती फिल्म हिशकोले लेने लगती है खैरियत बात करें सिनेमेटो गराफी की तो के यू मोहनन का काम कमाल का रहा है फिल्म आपको असी की दसक में ही लेकर जाती है वही इस फिल्म के वन लाइनर भी जबरदस्त है वन लाइनर पर फिल्म को दर्सको की खूब तालिया भी मिलती है जब सनी लिउनी अपने आइटम नंबर लेला में लेला लेकर आती है तो दर्सक जोम उड़ते हैं वही कुछ गाने फिल्म की रबतार पेजा ही सुष्ट कर देते हैं फिल्म रईस को पूरी तरह सेरुखान की फिल्म कहने में दो राएं नहीं है उनका परदर्सन भी बहतरीन है गुसे और फूर्ती से भरे सेरुख इस बार अपनी बाहें फैलाते नहीं बलकि दूसरों को तोड़ते नजर आ रहे हैं वही नवाजुद्दीन नहीं सांधाल अधाकारी की है फिल्म में जब जब दोनों कलाकार एक फ्रेम में नजर आये रुमान चरम पर पहुँचा मुहमद जीसान अयूब अतल कुलकर्डी के साथ बाकि कलाकारों ने भी अच्छा काम किया है हाला कि पाकिस्तानी अदाकारा माहिरा महच एक सो पीस ही लगी है फिल्म का बैक ग्राउंड स्कोर बढ़िया है लेकिन बाकि गानों में सिर्फ लैला में लैला ही कहानी के हिसाब से अच्छा लग रहा है जैसे ही रईस फिल्म खतम होती है मन में सवाल आता है कि इस फिल्म की जरूरत क्या है क्यों बनाई गई है निर्माता निर्देशक सितारे आखिर कहना क्या चाहते हैं पुलिस वालों को छकाते हुए फिल्म में छाय रहने वाले हीरो की मौत अंत में पुलिस वाले की गोली से होती है। रैस की कहानी इससे ज्यादा नहीं है। नया क्या है। ना बनिये का दिमाग दिखता है और ना मिया भाही की डेरिंग। शरुक खान चले हुए कार्तोस नजराते हैं और राहुल ढुलकिया अध्यर सितारे के मद में बहेकी निशांची। कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। इसलिए धंद से फिल्म के लिए तारीफे और आवार्ड खरीद दे जा सकते हैं। हिट का तिलस्मा रचा जा सकता है। रैश को कालपनिक कहानी मानना आधा सच है। या गुजरात में अवेश राब का कारोबार करने वाले कुख्यात अपराधी अब्दुल लतीब का फिल्मी संस्क्रण है। जिस पर गलेमर का वर्क चड़ा है। लतीब पर 1982-90 के दसक में गांधी की धर्ती पर अवेश राब के धंदे, हत्या, अपहरर तसकरी के दर्जनों मामले समेथ आतंकवादी तथा, बिगिटन कारी की रियकलाब अधनियम यानि डाटर तक लगा था। मुंबई बंधमाकों में उसका नाम सीधे नहीं आया, मगर वह आतंकी दाउद इब्राहिम से कनेक्ट और कराची में उसका मेहमान था। लतीब पुलिस की गिरिप्त से फ्रार होने की कोशिस करते हुए मारा गया। राइस की कहानी में लतीप और उससे जुड़े अपराधिक राजनितिक सुत्रों के ताने बाने हैं। यहां राइस को राविन हुड अंदाज से रंगते हुए गरीबू का मसीहा दिखाने की कोशिस है। गौर से देखो तो टिकट खटकी पर लगातार पिटर है सहरुख खान या सलमान खान के फिल्मों में चैरिटी करने के भारमूले से सहान भूत बटोरने की लचर कोशिस में थे। कई हिस्सो में रैस एंगरी यंग मैन अमताब बचन की एंट्री हीरो फिल्मों की खराब फोटो कापी जैसी है। इतनी तनाव भरी हैं कि यह असर नहीं छोड़ पाता। अगर आप इतने रैस हैं कि ऐसी बासी निर्थक फिल्म पर नोट उड़ा सकते हैं तो इससे देखें। उस साल दो बड़ी फिल्में रिलीज हुई थी सहरु खान की रैस और रितिक रोसन की काविल। एक ही दिन दो बड़ी फिलमे रिलीज होने से दोनों अभी निता परैसान थे कि कहीं एक फिलम की वज़े से दूसरे के कारोबार को नुकसान ना पहुचे ऐसे में सारा दौरमदार फिलम की कहानी और उसके कंटेट पर था साल की सुरुआत में बाली बुड के दो दिगजों की फीलम एक ही दिन रिलीज होने से दरसकों के सामने बड़ी उल्जन थी रायस फिलम की कहानी सबसे बड़ी खासियत है कि यह सहरुखान की पहली पूरी एक्षन फिलम है सहरुखान के अभने की तारीफ करनी पड़ेगी गैंगेश्टर की भूमका को उन्होंने इतनी बाखुबी से निभाया है अभनी का मामले में नाचिदिन सिद्धी भी इस फिल्म में बराबर खड़े दिखते हैं फिल्म में एक्सन भरपोर है कई जगों पर फिल्म काफी रियलिस्टिक लगती है फिल्म में एस्टी के दसक के गुजरात का सांदार खाका कीचा गया है फिल्म के निर्देसक राहूल ढलकिया का निर्देसन अच्छा है और फिल्म का स्क्रिन प्ले काफी कसा हुआ है जैसा कि हेर फिल्म में होता है कुछ अच्छे पॉइंट्स के साथ कुछ कमजोर पॉइंट्स भी होते हैं जो इस प्रकार है फिल्म की कहानी में कुछ भी नया नहीं लगता है इस तरह की गंगेश्टर फिल्में पहले भी कई बार बन चुकी हैं इस फिल्म में आपको अमिताब की अगनी पत, आजे देवगन की वन्स अपाने टाइम इन मंबई जैसी फिल्मों की जलक नजर आती है, लगता है कि उन्ही को मिला जुला कर एक फिल्म बना दी गई है पौने तीन घंटे लंबी फिल्म बोजिल लगती है, आइटम सांग और रोमांटिक गाने ठूसे हुए लगते हैं फिल्म का क्लाइमेक्स आपको चौका सकता है, सहरु के फैंस को हो सकता है, क्लाइमेक्स हजम ना हो बॉलिवुड के किंग सहरु खान के अभिने से सजी फिल्म रईश 25 जनूरी को सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी थी दर्सक लंबे वक्त से फिल्म के परदरसन का इंतजार कर रहे थे इसके ट्रेलर और गानों को काफी पसंद किया गया था सहरु खान ने इसके प्रमोसन में भी कोई कमी नहीं छोड़ी थी चाहे सल्मान खान सोब इकबास में जाना हो या मुंबई से दिल्ली तक ट्रेन में सफर करना हो किन खान अपनी इस फिल्म के परचार में जुटे हुए थे हाला कि फैयन्स के लिए सहरु खान की फिल्म का रिलीज होना अपने आप में एक बड़ी बात थी या कहानी गुजरात में रहने वाले एक छोटे बच्चे रईस आलम की है जो गरीबी के कारण सराब तसक्री के धंदे में पढ़ जाता है उसका सपना है कि एक दिन वो बहुत बड़ा बिजनिसमैन बनेगा पढ़ाए के साथ साथ वा सराब बिशने का भी काम करता है इसकी माने हमेशा उसे सिखाया है कि कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता बस मा की इस बात को ध्यान में रखकर सराब की तसकरी करते हुए वहाँ बच्चा एक बड़ा हो जाता है देखते ही देखते वहाँ गुजरात का एक बड़ा सराब माफिया बन जाता है रईस का बेस्ट फ्रेंड सादिक जो हमेशा उसके साथ रहता है इसके बाद फिल्म में एंटरी होती है इस्पेक्टर जैदी मजुमदार की जिसका एक ही मकसद है रईस के धंदे को रोकना फिल्म के सवाद काफी बेहतरीन है फिल्म में सहरु खान एक अलग ही अंदाज में नजर आये थे वह बेहतरीन डायलाग बाजी करते हुए भी दिखाए दे रहे थे एक बार फिर वह इस फिल्म में दर्सकों का दिल यतने में कामयाब हुए थे वही दूसरी तरब नाजुदिन सिद्गी ने भी पुलिस अधिकारी के किल्दार को बाखुबी पर उतारा था अब इने से लेकर उन्होंने समवादो को सांदार ढंक से परदे पर पेस किया था पाकिस्तानी अध्यकारा माहिरा खान की बात करे तो बहुत खुबसूरत नजर आ रही थी लेकिन वह कुछ ही सेन में नजर आई हैं बहुमाद जिसान आयोब राज़णा और तनू बेट समनू रिटरंस के बाद एक बार फिर इस फिल्म में जबरदस्त रॉल में दिखे थे राहुल डुलकिया ने रईस को 90 के दसक कर दिखाने की पूरी मिनत की है इस फिल्म को देखते हुए कई जगहों पर आपको पराने दोर की फिल्म में याद आ जाएंगी जिसमें हर कोई हीरो के सामने आकर कमजोर हो जाता है वही हीरो का अपनी मा की और बेंतिहा प्यार दिखाय गया है फिल्म में सहरुख खान का होना उनके फैंस के लिए देखना यही सबसे बड़ा कारण साबित होता है वही समें आपको बहतरीन डालॉग बाची एक्षान रोमान्स और ट्रामा एक साथ देखने को मिलेंगे फिल्म के गाने पहले ही हीट हो चके थे सनी लेवनी का लैला अंदाज आपको दिवाना बना देगा मूवी की कहानी को लेकर कैस लगाय जा रहे थे कि यह मूवी असी और नबे के दसक में गुजरात के अवे सराब का दंदा करने वाले गैंगेश्टर अब्दुललतीब पराधारी थे लतीब का गुजरात में अवे सराब का बड़ा समराज था अब्दुललतीब एहमदाबाद की गरीब बस्ती में पला बढ़ा था उसे जल्दी समझ आ गया था कि बिना पैसे और पावर से अच्छी जिन्दगी को नहीं जिया जा सकता लतीब के पिता तंबा को बेशते थे उसने अपने घरवालों की मदद के लिए छोटी ही उमर में जुआ घरों में काम करना सुरू कर दिया लतीब के साथ भाई बहन थे अब्दुललतीब अपराध जगत में पहली बार उस वक्त रूबरू हुए जब उसकी मुलाकात मंजूर अली से हुई मंजूर अली एक जुआ घर चलाता था मंजूर ने जब लतीब के एक अवेज सराब के धंदे वाली चिकए पर काम करते देखा तो उसे अपने बिजनस की बागडोर संभाला लतीब जल्द ही अवेज सराब के धंदे में नियम सीखता गया और उसने कुछ ही सालों में अपनी ही एक गैंग खड़ी कर ली अवेज सराब के धंदे के लिए डिस्ट्यूब्यूटर्स, रिलेटर्स, रिटेलर्स, सप्लायर्स, एकसाइज, विभाग और प्लिस से संपर्क बना लिये इसके बाद उसका धंदा चल निकला इसी तरह उसके राजनीती में भी अच्छे संपर्क बन गए इसके साथ ही उसने राज में अवेज सराब के धंदे का एक बड़ा समराज खड़ा कर दिया इस दोरान लतीब एक राजनीतिक पार्टी के मुख निसान बन गए लतीब पूरे गुजरात में एक आधिकार चाहते थे इसलिए उसने अपने प्रतिदंती गुटो को खतम कर दिया ऐसे में यह एक राजनीतिक मुद्दा बन गया 1990 में भाजपा ने इसका फाइदा विधानसभा चुनाओं में उठाने की कोसिस की लेकिन लतीब जनता दलके नेतरत के नजदीक थे जनता पार्टी भाजपा की सहोगी पार्टी थी ऐसे में यह सुल्जा लिया गया हाला कि जब 1995 में भाजपा ने अकेले लड़ने का फैसला किया तो लतीब को फिर टार्गेट बनाया गया इसमें पार्टी को इसका अच्छा फाइदा भी हुआ अंडोवर्ट दान दाओद इबराहिम से नजदीकियों की वज़े से उसके अवेस राप के कारोबार में गराउट आई थी उस पर 1992 के मुंबई बलास्ट में हथियार सप्लाई करने का भी सक था हाला कि उसका नाम दंगे के 198 आरफियों में भी सामिल नहीं किया गया उसने एक बार पुष्टाश के दोरान या भी सुकार किया कि जब वह 15 महीने कराजी में रहा तो नियमित दाओद इबराहिम से मिलता था हाला कि उसकी मलाकात बिजनेश के सिलसले में होती थी गुजराद में जब लतीब का अवेस राप का करोबार चलता था तो उस पर 97 केस दर्च थे जिसमें 15 केस हत्या के सामिल थे उसे 10 अक्टूबर 1995 को ATS ने दिल्ली के जामा मजजिस से गरिपतार किया था ATS ने उसे दो महिने तक धोड़ा था इसके बाद वह ATS के हत्ये चड़ा दो साल बाद अब्दूल लतीब को उस वक्त इंकाउंटर में मार गिरा गया जब वह बचकर भागने की कोशिस कर रहा था उसकी गरिपतारी और इंकाउंटर भासपा के पच्छ में हुई थी सहरुख खान की मूवी रैस के निर्मातावा का कहना है कि अब्दूल लतीब की कहानी से कुछ पहलू जरू लिये गये हैं लेकिन मूवी की कहानी का उनसे कोई लेना देना नहीं है रैस बॉक्स अफिस पर वो सफलता नहीं पराप्त कर सकी थी जिसकी इसकी उम्मीद की जा रही थी फिल्म बहतरीन थी कमी थी तो सिर्फ सॉलिट एक्शन की ये दुआ भी अस्तर का होता तो निश्ची रूप से फिल्म ने तीन सो करोड से जदा का कारुबार किया होता खर आज इस फिल्म को दुबारा से देखने का मौका मिला फिल्म देखते समय ऐसा महसूस हुआ कि अभी हाल ही में हमने इसी तरह के कतानक पर एक आधरित ब्लॉक बास्टर फिल्म देखी है राइस को देखते हुए लगा कि यह तो पुषपाद राइस की कहानी है एक दलित बेक्त की लगता से धन की कहानी जो खुद को अवेद व्यापार बेवसाय में पाता है अपने भरोसे मंद दोस्त के साथ और कानून के साथ संगर्ष करता है क्या हम अलू अर्जुन की पुषपाद राइस या सहरुखान की राइस के बारे में बात कर रहे हैं सुपर हिट फिल्म सहरुखान के सभी परसंसकों के लिए एक टिर थी पच्पाती लगाने के जोखिम पर वा कभी इतने अच्छे नहीं दिखे फिल्म बॉक्स आपिस पर रितिक रोसन की काबिल के साथ और बॉक्स आपिस रुपोर्ट से पता चलता है कि इस काबिल से कम कमाई की रईस आज भी एक परसंसक पसंदीदा है रईस के बाद हमने सहरुखान को जब हैरी मेड सोजल और जीरो में देखा कि खान के परसंसक उस फिल्म को भोल नहीं पाएंगे इसलिए हम सहरुखान की अगली पठान के प्रत्यासा में रईस को फिर से देख रहे हैं अब हमारी तरह सहरुखान के कई अन्य परसंसक भी फिल्म को फिर से देख रहे हैं और क्या लगता है उन्हें भी हमारी तरह राइस और नई राष्टी संसनी अलू अर जिनकी पुषपा दराइस के बीच एक अनोखी समानता दिखाई दे रही है अब राइक टूरिच एक पसंदीदा सिनेमाई ट्रॉप है इस अवसर पर उभरे दिलितना एक गरीबी और अनिचनोतियों से लगते हुए जो उनके रास्ते में आ सकते हैं और रंत में विजई होकर उभरना कुछ ऐसा है जिससे हम सिनेमाई परदे पर देखना पसंद करते हैं बेसक राइस और पुषपा दोनों हमें वह देते हैं कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है हम देखते हैं कि पुषपा राज और राइस आलम दोनों अपने जिवन को बेहतर बनाने के लिए स्मार्ट और कड़ी मेहनत करते हैं उनकी चितर बुद्धी ही उनका एक मातर हंथियार है और पैसा कमाना ही उनका एक मातर उद्दे से है आखिरकार हम देखते हैं कि दोनों अपने अपने सिटिकेट के नियता बनते हुए अपने खेल के सीर्ज पर पहुंजाते हैं दोनों आवेद ब्याबार में सामिल हैं जो उन्हें नायक बिरोधी चाया भी देता है और यह कुछ ऐसा है जिसे हम हमेशा प्यार करते हैं खास कर जब सहरु खान की बात आती है सहरु खान की फिल्म रईस अब्दुल लतीब की जिंदगी पर आधारित बताई जा रही है आईए जानते हैं अब्दुल लतीब के बारे में कुछ बाते जो सायत आपको नहीं पता होंगी 1951 में जन्मे अब्दुल लतीब ने सुरुवाती दोर में गुजरात के हम्दाबाद में एक जुए और सराब के ठेके पर 30 रुपे महिने की नौकरी से की थी उसमें गुजरात में सराब बंदी लागू थी इसी के चलते लतीब को तसकरी के धंदे में पैसा दिखने लगा और वो इस कारोबार में घुज गया एक पुलिस आपसर ने बताया कि उन दिनों लतीब पागलो की तरह पैसे चाप रहा था वो अस्थानी पुलिस वालों को हापता और महिगे गिप्ट देता था कांस्टेबल से इंस्पेक्टर तक उसमें गिप्ट लेने वालों में थे पुलिस वालों को सबक सिखाने के लिए लतीब ने निताओ से संपर्क बढ़ाना शुरू कर दिया उसने राजनितिक दलों को चंदा देने शुरू कर दिया 1980 के देशक में एहमदाबाद में कई बार दंगे हुए लतीब ने उस समय दंगा पेड़तों की बड़ी मदद की गरीबों और पेड़तों की मदद करके लतीब ने एहमदाबाद में राविन हुड जैसे छबी पना ली सराम माफिया और गेंगस्टर अब्दुल लतीब ने 1986-87 में एहमदाबाद नगरपाल का चुनाओ में पांच सीटों पर एक साथ जीत हांसिल की थी गुजरात में हुई कई हत्याओं में लतीब का नाम सामने आया जिसके बाद लतीब 1992 में दुबई के रास्ते पाकिस्तान भाग गया था 1995 में गुजरात एंटी टेरिरिज्म इसकुएट ने लतीब को पुरानी दिल्ली के एक PCO बोस से गरिपतार किया लतीब करीब दो साल तक साबर मती जेल में रहा पुलिस के अनुसार नौमबर 1997 में लतीब ने भागने की कोशिस की और पुलिस मुढवेड में मारा गया सहरु खान एक बाचीत में अपनी फिल्म अपने किरदार और नोटबंदी के बारे में बात करते होई सहरु खान ने कहा था फिल्म रईस में मेरे किरदार की कहानी 7 साल से 47 साल तक ही है फिल्म में मेरे लुक को बढ़ती उमर के साथ बदलता हुआ दिखाया जाएगा फिल्म के पोश्टर में जो दाड़ी वाला लुक है वा मिरी इम्तियाज अलिकी फिल्म के लिए भी काम आ गया क्योंकि इम्तियाज को भी मेरी दाड़ी वाला लुक ही चाहिए था क्योंकि उनकी फिल्म का करेक्टर पंजाबी है तो थोड़ी पंजाबी वाली दाड़ी के साथ इम्तियाज की फिल्म में नजर आऊंगा सहरु खान रईस में अपने नगेटिव रोल को ही अपनी हिप्रिम डाउन के करदार से तुलना करते हुए बताते हैं दोनों ही नगेटिव करदारों में फरक है डाउन जो भी करता है सब स्टाइलिस, सेक्सी और कूल लगता है और आप उसके लिए यही सोचेंगे कि डान को कभी मारा ना जाए रईस का करदार अपनी गल्तियों की जिम्मेदारी लेना जानता है और गल्ती करने की इसकी कोई लिमिट नहीं है वो अपने धंदे से बड़ा किसी मजहब को नहीं मानता खबरे थी कि रईस का करदार गुजरात के गैंगेश्टर और सराब मापिया अब्दल लतिव की जिंदगी पर आधारी थे सेरु कहते हैं ये बात बिल्कुल गलत है रईस की कहानी बिल्कुल काल्पनिक कहानी है जो 90 के दसक पर बेश्ट है मुझे लगता है कनफ्यूजन इसलिए है क्योंकि हमारे लेकर निल्देसक और फिल्म की प्रस्ट भूम गुजरात की है हमें इसके लिए एक नोटिस भी आया था लेकिन इसमें कोई भी सचाई नहीं है ये फिल्म किसी भी जिंदाय मरश के इंसान की कहानी नहीं है मैंने इसके उपर बनी एक गुझराती फिल्म देखी है हम वही फिल्म फिर से क्यो बनाएंगे रेस में सन्णी लेउनी पर सुपर हिट गाना लैला में लैला फिल्माया है इस पर सेहरू कहते हैं कि सनी का गाना कोई आइटम नंबर नहीं है जब फिल्म देखे गए तो पता चलेगा कि सनी का पार्ट फिल्म के लिए कितना जरूरी है फिल्म 90 के दसक की है तो हमने सुचा कि उस समय अगर कोई बार में जाता था तो काउन सा गाना बसता रहा होगा हमें लगा कि उस समय का सबसे हिट गाना तो यही था बस हमने इस गाने के अधिकार ले लिए वही नोटबंदी पर सहरू कहते हैं अब तो आमिर खान की फिल्म दंगल ने अपने बिजनेस से साबित कर दिया है मेरी फिल्म डियर जिन्दगी भी आई थी और हमने जितना सोचा था उतना बिजनेस फिल्म ने किया नोटबंदी से आने वाला समय ब्रस्टाचार और काले दंग से मुगत होगा तो थोड़ी बहुत परेसानी हो रही है तीन दसक परानी कहानी देखने के बाद आपके पास कहने सुनने को कुछ नहीं बचता सत्तर के दसक की कहानी लेकर आई फिल्म रैस एक गुजराती स्मगलर के इर्द गिर्द घुमती है रैस भाई जिन्हें पूरा गुजरात राविन होड़ बानता है लेकिन पुलिस की नजर में रैस एक अपरादी है पूरी फिल्म में आपको बस चोर पुलिस का खेल दिखाए देगा और अन्त वही पुरानी जमाने के स्टाइल में हुआ रैस के इस्टेंट देखकर आपको इंडियाज गौट टैलेंट के पृतिभागी याद आएंगे जो अपने मूव से दर्शकों से ताली बजवाते हैं एक्टिंग की बात करिते सहरुक ने अपने स्टैल से अलग हटकर वास्तों के संजिदत की नकल उतारी है बस फर्क इतना है कि वास्तों में संजिदत पच्चास तोला की चैन पहनते थे जबकि रैस गोल्ड का चिसमा लगाते हैं अब समझने ही आता है पहले से तैथा की शूटिंग के दोरान सहरुक खान के अंदर कुछ ज़्यादा ही समा गये और यहाँ सब देखकर रोमांज कम हसी ज़्यादा आती है नौाजुदिन के बात करें तो उन्होंने अच्छी एक्टिंग की है सही बात कहें तो नौाज के दम पर फिल्म में कुछ चान आती है माहिरा को बस जगए भरने के लिए रखा गया है उनकी ज़्यादा जरूरत नहीं थी फिल्म देखने क्यों गए इसकी कोई ठोस होजे नहीं मिलती फिल्म में ना तो कोई मोटिव है और ना ही कोई मोटिवेशनल वह मनोरंजन के बात करें तो यहाँ कहानी निम्न दरजे की है और रही बात गानों की तोया बेवजे और बेवक्त दिखाई पड़ते हैं सही माइनों में देखा जाये तो गानों को वहाँ रखना चाहिए जहां फिल्म के कहानी नीची गिर्ती दिखती है फिल्म के अंत में जो मैसे जाता है वह भी बेतुका लगता है आप सोसल वर्क करते हैं तो अपराद करना जायज है यह बास समझ नहीं आती इदर दर्सक सहरुख खान की फिल्म रईस का बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे उधर खबर आ रही थी कि रईस अब मुस्किल में फश सकती है यह फिल्म गुजरात के जैंगेश्टर है अब्दुल लतीब के जीवन पर आधारित बताई जा रही थी लतीब के बेटे एहमदाबाद की एक कोट में पिटीशन फाइल की थी जिसमें पिता का नाम खराब करने का आरोप लगाते हुए 101 करोड रुपे की मानहानी का दावा भी ठोका था मुस्ताग ने सहरु खान पर इस फिल्म के जरिये अपने पिता का नाम खराब करने का आरोप लगाया था साथी फिल्म की रिलीज और प्रमोशनल माटेरियल के जारी होने पर भी रोग की मांग की थी उनका दावा था कि फिल्म के दूसरे हिस्से में लतीब को गलित तरीके से पेस किया गया है मुस्ताग का कहना था कि लतीब को गुजरे कई साल हो चुके हैं आज उनका परिवार एक अच्छी और इजददार जिंदगी जी रहा है ऐसे में एक बार फिर जब उन लोगों का नाम लतीब के नाम के साथ जोड़ा जा रहा था तो उससे उनकी परेशानिया और बढ़ रही थी मुस्ताग का कहना था कि फिल्म की स्क्रिप्ट लिखे जाते वक्त कुछ लोग उनकी फैमली से मिलने आये थे प्रोडूसर इस बात का परचार भी कर रहे थे कि फिल्म लतीब की जिंदगी पर आधारित है अगर ये सच है तो इस फिल्म की कहानी का अंदाजा लतीब को जानकर ही लगाया जा सकता है आये जानते हैं कौन था डाउन लतीब अहमदाबाद के दरियापुर इलाके में रहने वाले अब्दुल लतीब कालूपुर और ब्रीज के पास देशी सराफ बेचनी की शुरुआत कर क्राइम के दुनिया में कदम रखा था दीरे दीरे उसने अंग्रेजी सराफ बेचनी भी सुरू कर दी इससे अच्छी कमाई कर लेने के बार नतीब ने सहर के कोक इलाके में रहने वाले बदमासों को अपनी गैंग में सामिल कर लिया लतीब ने हतियार सपलाई करने वाले सरीब खान से हाथ मिलाया और सराफ के साथ साथ हतियारों का भी तसक्री करने लगा कुछ ही सालों में लतीब गैंगश्टर बन चुका था लेकिन किसी भी गैंगवार में वह खुछ सामने नहीं रहा लतीब ने चालाकी से कई छोटी मोटी गैंग में फूट डलवाई और उनके साथियों को अपनी गैंग में मिला लिया इस तरह एमदाबाद के बाद उसका दबदबा पूरे गुजरात में फैल गया लतीब ने गुजरात में अवे सराब बेशने का नेटवर्क तो इसकदर खड़ा कर लिया था कि कोई भी अवे सराब बेशने वाला बिना उसकी मरजी से सराब नहीं बेश सकता था उसे सराब लतीब से ही खरीदनी परती थी सहर के मुस्लिम इलाकों में लतीब गरीबों के लिए मसीहा माना जाने लगा था क्योंकि वह बेरोजगार यूकों को अपनी गैंक में सामिल कर लेता था उसकी वज़े से उसे पॉलिटिकल सपोर्ट भी मिलने लगा बताया जाता है कि उस वक्त अंडर वड़दान दाओद इबराहिम भी वड़ोदरा में ड्रक्स का नेटवर्क खड़ा कर चुका था एक बार दाओद और लतीब के बीच गैंगवार छिड़ गई लतीब के गुर्गों ने दाओद को घेर लिया था और दाओद को वड़ोदरा से भागना पड़ा लतीब गुजरात में 40 से भी ज़्यदा हत्याओ का अरोपी था जबकि उतने ही किडनेपिंग केस भी उस पर थे अब्दुल लतीब को 1995 में दिल्ली से गिरिपतार किया गया था जिसके बाद उसे साबर मती जेल अहमदाबाद में रखा गया पर जेल में भी लतीब का कारोबार चलता रहा गुजरात के पहले और आकरी अंडर वाड़दान अब्दुल लतीब से की ताकत का अंदाजा इसी बास से लगाया जा सकता है कि 1986 के अहमदाबाद महानगरपाल का चुनाव में लतीब एक साथ पांच सीटो पर भारी बहुमत से जीता था और वो भी साबर मती सेंटरल जेल में बैठे बैठे नॉमबर 1997 में अब्दुल लतीब को गुजरात पुलिस ने एक एंकाउंटर में मार गिराया उस वक्त वा भागने की फिराक में था लतीब के खतम होने के साथ ही गुजरात में उसका पूरा निटवर्क बेखतम हो गया अब लतीब की जिंदगी के इन पहलों को देखकर क्या कहे क्या ये फिल्म रईस की कहानी है हाला कि फिल्म निर्देसक राहूल डुला किया इस बास साफ हिंकार करते रहे हैं कि ये फिल्म लतीब की जिंदगी पर आधारित है फिल्म रईस एक आदमी जिसका नाम रईस आलम था की जिंदगी पर से प्रिरित होकर बनाई गई है फिल्म असी और नबे के दसक के गुजरात पर बनी है या राइस के रिष्टों और तेजी से आगे बढ़ने की कहानी है जिसमें वाखाली हाथ आने के बाद एक बड़ा समराज खड़ा कर लेता है उसका आउधा पूरे राज में सबसे अधिक ताकतवार आदमी का हो जाता है गैंगेश्टर से कुछ कम रैस एक मैनेजर की तरह काम करता है वह लोगों में अपनी पॉर्ट बना लेता है और उसका भरोसा जीत लेता है उसका अपना काम करने का स्टाइल बेजोड इच्छा सकती और सोने जैसा दिल की बड़ुलत वा जनता में बेहद लोग प्रीव हो जाता है उसके किवदार की कई परते हैं उसके कई चेहरे हैं जिनके कारण लोग उससे डरते हैं प्यार करते हैं और पूझते हैं हमेशा वक्त के आगे की सोंच रखने वाला रैस अपने राष्टे की रुकाओड बनने वाली हर चीज और आदमी को पूरी त्रेसस साफ कर देता है उसके समराज की नियुत तब हिलती है जब उसके सामने किसी भी तरह के अपराद को सहन ना करने वाला पुलिस आपसर आ जाता है इस आपसर की जिंदगी का एक ही मक्सद होता है क्राइम का खातमा आगे जो होता है वह है रईस और आपसर के बीच की जंग जो फिल्म को आगे बढ़ाती है रईस अपरादबर आधरीत हिंदी भासा में बनी एक भारती एक्षन थिलर फिल्म है इसका निर्देशन राहूल डोलकिया ने किया है इसका निर्माड फराहन अक्तार, रितेश, सिधवानी और गोरी खान ने किया है इसका निर्माड अपरेल 2015 में सुरू हुआ इसमें सहरुख खान, माहिरा खान और नवाजुद दिन सिद्ध की मुखी किलदार में है फिल्म में अबनेतरी सन्नी लोयन एक बिसेज गाने में सहरुख खान के साथ है फिल्म को गुजरात के अपराधी अब्दुल लतीप पर आधारित बताया जा रहा था पर फिल्म निर्माताओं ने आस्पष्ट कर दिया कि फिल्म की कहानी पूरी तरह से कालपनिक है जिसका किसी भी बगती से कोई लेना देना नहीं है फिल्म 25 जनूरी 2017 को सिनेमा घरों में पर दर्शित हुई थी फिल्म 1960 के दिसक के मद इसो शुरू होती है और 1991 में समाप्त होती है जैसा कि फिल्म में एक अखबार की तारिक से रैस गुजराद के फदेपुर में रहता है एक ऐसा राज जहां सराब बंदी लागू है और बहुत कम अमर में कानूनी सराब के दंदे में सामिल हो जाता है साहिद के साथ वह एक गंगेश्टर जहराज के लिए काम करता है जो पलिस को रिस्वत देकर अवैद रुप से सराब की तसक्री करता है रैस अपनी इमा के दर्सन से जीता है वह हर बेवसाय अच्छा है और कोई भी धर्म किसी भी बेवसाय से बड़ा नहीं है क्योंकि यह किसी को नुकसान नहीं पहुँचाता है रैस जैराज के साथ भाग लेने का फैसला करता है और खुद ही काम करना सुरू कर देता है वह मुंबई में मुसा भाई से मिलता है और उसकी मदद से वह अपना बूट लेगिंग बेवसाय सुरू करता है इसी बीचे कि मांदार पुलिस अधिकारी इंस्पेक्टर जे ए मजुमदार फतेपुर में स्थांतरित होता है ए मजुमदार पतेपुर में स्थांतरित होता है और सराब डीलरों पर बड़ी कारवाई सुरू करता है फिल्म की सूटिंग अपरेल 2015 में सुरू हुई फिल्म की सूटिंग मुंबई में की गई और शिट को एहमदाबाद की मालिन बस्तियों को चितरित करने के लिए फिर से तयार किया गया फिल्म का आखरी स्थिडूल जनुरी 2016 में गुजरात में सूट किया गया था बिरोद के बावजोत फिल्म को जनुरी और फरोरी 2016 के बीच बिना किसी बवधान के भुज में सूट किया गया प्राचेन मजजित और मकबरे परसर सरखेस रोजा में आहमदाबाद में शूटिंग के लिए भारती पुरातत सरवेच्छट द्वारा मंजोरी जारी की गयी थी रैस के लिए संगीत राम संपत ने दिया है जावेद अक्तिर ने फिल्म के गाने लिखे हैं फिल्म के संगीत अधिकारों का अधिगरहड जी म्यूजिक कमपनी ने किया है फिल्म का गाना लैला मैं लैला रैस फिल्म की कहानी यूतो साधारड कही जा सकती है लेकिन फिल्म को सांधार तरीके से पेज किया गया है इस फिल्म का निदेशन राहूल डुलकिया ने किया है पूरी फिल्म मनोरंजन एक्षन और रोमांस के रंगों से भरी हुई है या फिल्म गुजरात में अवेसराब का करोबार करने वाले कुख्यात अपरादी अब्दुललतीब का फिल्मी संस्क्रड है जिस पर ग्लैमर का तर्का लगा दिया गया है लतीपर 1980-90 के दसक में गांधी की धर्ती पर अवेसराब के धन दे हत्या अपरहड तसकरी के दर्जनों मामले समय आतंगवादी एंटाडा तक लगा था फिल्म की कहानी गुजराद के फतेपुर से सुरू होती है जहां रईस का बच्पन अपनी मा की साथ गरीबी में गुजर रहा है फिल्म रईस की कहानी 1980 के दोर में गुजरात के इर्दगिर्द घुमती है या फिल्म रईस नाम के एक सक्स के बारे में बताती है जो जिन्दिगी में कुछ बड़ा करना चाहता है किंग खान की या फिल्म रईस की जिन्दगी में आते उतार चड़ा को दिखाती है फिल्म में दिखाया गया है कि किस तरह से जीरो से सुरू होकर रईस एक बड़ा समराज खड़ा कर लेता है रईस अपनी मा की बात कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता को गांट बानकर आगे बढ़ता है और अवेस राव के कारोबार करने लगता है रईस काम्याबी की सीड़िया अपने चर्टा चला जाता है लेकिन उसकी मुश्किलता बढ़ जाती है जब उसके इलाके में पुलिस वापसर जैदीब मजुमदार आता है जो अवेस राव कारोबरियों के रईस को अपने इलाके की रहने वाली मुहसिना यानि महिरा खान से प्यार है और उससे साधी करोव अपना घर भी बचा लेता है फिर धिरे धिरे रईस गुजरात में बड़ा नाम बन जाता है और वहां का डौन बन जाता है रईस अपने इलाके का मसीहा भी है और फिर उस उसी किलदार का नजर आता है जो उन्होंने परदे पर निभाया है नौाजुद दिन सिदिकी ने अभिने के मामले में सहरु खान को कड़ी टक कर दी है फिल्म कुछ जगोह पर कमजोर पड़ी भी है तो वह इन दोनों अभिनताओं ने अपने एक्टिंग से संभाल लिया है और इस कमी को जलकने नहीं दी है पाकिस्तानी अदाकारा महिरा खान की या बाली बुड में पहली फिल्म है एक्टिंग के लिहास से उनके पास जदा कुछ करने का स्कॉप नहीं बजा था पिर भी उन्होंने अदाकारी अच्छी की है महिरा के साथ सेरुख खान का रोवांटिक एंगल भी अच्छा है फिल्म में महिरा खान बहुत खुबसूरत दिखी है सेरुख खान के साथ उनकी कमेश्टरी चासती है रेश के समाद आपको ताली और शीटिया बजाने को भी वास कर देंगे इसकी रिप्रिकासी हुई है और सिंस का फिल्मांकन भी दमदार है बैगराउंड इसकोर ने फिल्म में जान डाल दी है संगीत के बात करे तो उड़ी उड़ी जाए जालिमा लेला मेलेला जैसे गाने पहले ही ही फिल्म के गाने भी इसका एक आहम हिस्सा हो गया है फिल्म के लंबाई थोड़ी ज्यादा लगती है जिसे एडिटिंग का थोड़ा छोटा किया जा सकता था लेकिन कुल मिला कर आप सेरुखान के फैन है और एक मनोरंज़क फिल्म देखना चाहते हैं तो आप यह फिल्म देख सकते हैं अक्सर सोचा कि गैंगेश्टर अपरादियो और अंडर वर्ड पर बनने वाली फिल्मों में कुछ ऐसी बात तो जरूर है कि क्यों पूरी दुनिया भर के अनेक फिल्म मेकर्स इस सैली की फिल्मों से तने आगर्शित हैं हाला कि मैं सैली की फिल्मों का जबर्दस्ट पर संसक नहीं हूँ लेकिन साथ ही मुझे या कहना होगा कि मैंने मुंबई में बनी क्राइम बेस्ट फिल्में दीवार, धर्मात्मा, परिंदा, अगनिपत, सत्या, वास्तो, गैंगेश्टर, शूट आउट एट लोखंडवा रैस के बारे में जबर्दस्ट अटकले हैं, इस फिल्म की कहानी असल जिन्दगी से प्रेरित है, या असल जिन्दगी के किरदारों पर आधारित है, सच कहूं तो फिल्म में दिखाये गए किरदारों की परमारिकता पर टिपड़ी करने के लिए अटकलों को जाचने के लि अमीर और प्रभावसारी लोगों में उठना बैठना लेकिन आखर में कानून के हाथों सब हिसाब किताब बराबर हो जाना रैस भी ऐसी ही खाका प्लाट लाइन पेस करती है अंतर सिर्फ रितना है कि इस सेले की कई फिल्मों की तुलना में या फिल्म दस्ट कोड में अधिक प्रभावसारी धंक से दर्शाया है मेरी राय से यही इस फिल्म का मुख्याधार है या कहने के बाद मैं स्विकार करता हूँ जो फिल्म को एक उचाई पर लेकर जाता है ओ है सहरुक खान और नौजुतिन सिद्धकी जिन्होंने अपने अपने हिस्से के बेहतरिन किरदार सन उनीस सो असे की दिसकी प्रिष्ट भूम में रईस सिस्टम प्रडाली को हराने की कोशिस करता है और अपनी सर्तों पर सफल भी हो जाता है उद्धम सेलता के लिए उसका प्राकरतिक सुभाव और अपने लच्छों को प्रात करने के दौरान कभी हार ना मानने वाले द्र लेकिन सबसे मुश्किल हिस्सा है वरतमान के दर्सकों जिने उन किरदारों और यूग के बारे में कोई जानकारी नहीं है को सामिल करना प्रोडक्शन के बिना किसी गलती के उस यूग को बहतरी धंक से बनाया है डुलकिया और उनके लेखक की टीम ने इस बात का पूरा ख प्रिदारों और एप्रिशोर्स जो फिल्म में हाइलाइट किये गए हैं का धन्यवाद डुलकिया वास्तों में कट्टर बेवसाइक फिल्म निर्माता होने के लिए नहीं जाने जाते हैं लेकिन जब आप इनके काम करने का तरीका देखते हैं तो आपको खुद बाखुद बड़े बजट की फिल्म है और सहरुक और डुलकिया ये भली बाती जानते हैं कि दाओं बड़ा है उन्होंने वास्त्विक्ता को बनाए रखा है और इस बात का ख्याल रखा है कि फिल्म की गती और उर्जा कदाचित कम ना हो लेकिन सबसे मातपूर बात यह है कि उन्हों फिल्म का फ़र्ष्ट हाप आपकी उतसकता को खोल कर रख देता है और फिर आप सिकंड हाप देखने के लिए ललायत हो जाते हैं लेकिन यहाँ समस्या पैदा होती है इंटर मिसन के बाद फिल्म की घती धीमी पड़ जाती है और रोमांटिक गीत और कुछ सीक्वेंस सीन बिफल हो जाते हैं सुकर है फिल्म फिर से अपनी रफ्तार पकड़ती है जब रईस की जिंदगी में एक नाटकी मोड लेती है जो कि फिल्म का हाई वर्टेज क्लाइमेक्स है फिल्म का साउंट्रेक अच्छा है हाला कि फिल्म के डान्स और गीत में थोड़ी और गुंजा कथानक में उदार्थ पूरोग इस्तिमाल किया गया फिल्म की सिनमेटोग्राफिर ने स्चिल्यू लाइड पर अस्थानों को बहुत है सांधार ढंग से कैप्चर किया है एडिटिंग एकदम कसा हुआ है दर्शकों को ध्यान में रखकर डालाग बनाये गए जो अपना अस करना चाहिए वो लोगों में उत्साह और उमक भर देते हैं 200 रूप से फश्ट हाप में एक्शन स्युकेंस बहुत दमदार है रैस में सांधार परदर्शन लगातार उलेखनी है सहरुक बढ़िया कलाकार के साथ 700 इस्टीलर भी है पिल्म में उनका गिरे किर्दार उनके कर परदर्शन आपको फिल्म की कहानी के साथ साथ किलदारों में डूबा देता है माहिरा खान बहुत खूबसूरल लगती हैं और पूरे आतम विश्वास के साथ अपने किलदार को निभाती हैं मुहम्मद जीसान अयूब की एक ठोस भूमका में पूरी त्रिस्ट डूब जा और उदे तिके कर अपने अपने भागों में परिपोड हैं सनी लियोन लैला में लैला आइटम नंबर में संसनी फैला देती हैं कुल मिलाकर रईस पक्के तोर पर एक हिट फिल्म है इसमें कोई सक नहीं है कि सेरु खान एक संसिनल अभिनेता है जो प्यार मुनुहार और इ जबर्दस परफॉर्मेंस बेर जुटाने के लिए लिखी गई है इसकी बिशे समागरी और निसंदे इसका मनोरंज क्लाइमेक्स फिल्म रईस 1980 के दसक में गुजरात आधारित एक एक संथिलर फिल्म है या ऐसे तसकर की कहानी है जिसके धंदे को एक सक्त पुलिस सदकारी ने चौपट कर दिया कलेस और रिट्स लिश अंडेटिन्मेंट दोरा निर्मित या फिल्म 25 जनूरी 2017 को सिनेमा घरों में रिलेज हुई थी कहानी गुजरात के फटेपुर की है जहां फिल्म की सुरुआत होती है एक छोटे बच्चे रईस आलम से जो गरीबी के करण सराब तसकरी में आ जाता है स्कूल में उसे ब्लैक बोर्ड पर पढ़ने में दिक्कत होती है पडोस का डाक्टर उसे चस्मा लेने की सलाह देता है चस्मा पहनने के बाद रईस आलम हर किसी को वार्निंग देता है बैटरी नहीं बोलने का सराब तसकरी के लिए पड़े छापे में उसकी अम्मी उसे बचाने जाती है और बोलती है कि कोई धंदा छोटा या बड़ा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता बस इसको रईस अपनी जिंदिगी का मोल मंतर बना लेता है इसके बाद रईस सराब के बिजनस में अपने दोस्त सादिक के साथ आ जाता है और सराब तसकर के बादसा जैराज सेट का दाया हाथ बन जाता है और बनिये का दिमाग और मिया भाई की डेरिंग को सब जानते हैं जैसे जैसे समय बीदता है रईस अपना खुद का बिजनस सुरू करना चाता है सादिक रईस का बेश्ट फ्रेंड है रईस अपने इंपायर का बॉस बन जाता है पुलिस नेता हर किसी से उसकी साथ गाठ है और उसका काम होता रहता है लेकिन वो साथ ही साथ देशी रॉबिन हुड भी है चाहे उसके पडोसी हो महले वाले या कोई और वो कभी मदद करने से हिचकेचाता नहीं है कहानी में ट्विश्ट तब आता है जब उसकी मुलाकात इस्पेक्टर जदी मजुमदार से होती है जदी मजुमदार का एक ही उरादा होता है कि रईश के बिजनिस को मिट्टी में मिला देना है उसे आप कहते सुनेंगे की रईश का और मेरा रिस्ता बड़ा आजीब है पास रह नहीं सकता और साला दूर जाने को नहीं देता पास रह नहीं सकता और दूर जाने नहीं देता इसके बाद फिल्म चुहे बिल्ली का खेल सुरू होता है सहरु खान की फिल्म रई साब को सतर और असी के दसक की टिपिकल मसाला फिल्मों की याद दिलाएगी जिसका हीरो बुरा काम तो करता है लेकिन वो गरीबों का मसीहावी है एक पुलिस वाला है जो गंदी राजनिती के बीज भी अपना काम इमानदारी से करता है खोबसूरत हिरोयन है और हीरो की परचाही बन कर रहती है एक वाफादार दोस्त है जो हीरो के लिए अपनी जान देने के लिए भी तयार है साथ ही कुछ बुरे लोग, सताई जनता, बेबस मा और खोब सारा एक्षन इसके अलावा हिलन की तर्च पर सनी लेउनी का एक आइटम सांग भी है जो खून खराबे के भी सुकून देता है कहानी एट्टी के दसक के गुजरात पर बेश्ट है जहां रईस अपनी अम्मी के साथ रहता है घर की माली हालत खराब होने की वज़े से स्कूल के टाइम से ही रईस का दिमाग धंदे की तरफ आकरसित होने लगता है और वो स्कूल के बैग में सराब रखकर सप्लाई करने लगता है लेकिन बड़े होने के बाद रईस अपना खुद का धंदा सुरू करता है अपने दिमाग और डेरिंग की वज़े से उचल्द ही अवे सराब का बड़ा बिजनसमैन बन जाता है लेकिन इसी बीच ACP मजूमदार यानि नाजुदिन सिद्ध की उसके पीछे पड़ जाता है जो काफी कड़क पुलिस वाला है लेकिन रईस का धंदा रोक पाने की हजार कोसिज करने के बावजूद भी मजूमदार उसे पकड़ नहीं पाता इस दोरान कहानी में कई उतार चड़ावाते हैं जिन में चुनाओं दंगे बंबलास्ट जैसी कई घटनाएं दिखाई जाती है फिल्म की एंडिंग भी काफी दिल्चस्प है केयू मोहनन की सिनोमेटोग्राफिक कमाल की है बैग्राउंड बहुत ही अच्छा बनाया गया है जिसकी वज़े से एट्टी के दिसक का माहल पूरी फिल्म के दोरान बना रहता है फिल्म के सबसे बड़ी खासियत है इसके डालाक्स जो आडियंस को तालिया बजाने पर मजबूर कर देते हैं फिल्म का फ़स्ट हाप अच्छा है लेकिन इंटरोल के बाद फिल्म की रप्तार सुस्त हो जाती है जिसे ठीक किया जा सकता था साथ ही फिल्म के एक दो गाने भी इसकी रप्तार पर अस्त डालते हैं सिर्फ सनी लेउनी पर फिल्माया गया आटम सांग ही कहानी के साथ फिर बढ़ता है फिल्म के सिकंड हाप को और इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता था रईस पूरी तरह से सहरुखान की फिल्म है उनका काम सांदार है नौाजुदिन सिद्गी की एक्टिंग भी बेहतरीन है फिल्म में जब भी दोनों साथ नजर आते हैं एडवेंचर बढ़ जाता है जहां एक तरफ नौाजुदिन की लिखकर लेने की स्टाइल है वहीं दुसरी तरफ सहरुखान की डालाग बोलने का अंदाज कमाल का है मुहमद जी सान, अयूब, अदुल कुलकर्डरी और बाकी एक्टर्स का काम भी अच्छा है पाकिस्तानी एक्टर्स महिरा खान के लिए करने को ज़्यादा कुछ नहीं था एक दुगाने और चुनिंदा रोमांटिक सीन में भी वो अपना असर छोड़ नहीं पाती सेकंड हाप में उनका रोल थोड़ा उभर कर आता है लेकिन वो भी कुछ देर के लिए फिल्म का बैग्गराउंड स्कोर अच्छा है लेकिन सांग में सिर्फ लैला में लैला ही कहानी के साथ फिट बैठता है यू तो फिल्म को लेकर अक सुरू से कोई ना कोई बिवाद रहा है लेकिन फिल्म में कुछ ऐसे सीन्स हैं जिन पर बिवाद हो सकता था फिर चाहे वो बोचल खाने में जानोरों को काटने का सीन हो या फिर गांधी की मूरती से चस्मा उतारने का सीन कुल मिलाकर ये फिल्म एक नए पैकट में पुराने माल की तरह है और अगर आप सहरु खान और नाजी दिन सिद्गी के फैन है तो आप एक बारे फिल्म जरूर देखे लंबे अरसे से रिलीज को तरस रही सहरु खान की फिल्म रही सत्तर और S.C. के दसक की टिपकल मसाला फिल्मों की याद दिलाती है इस फिल्म का हीरो गेर कानूनी काम तो करता है लेकिन वो गरीबों का मसीहा भी है इस हीरो के साथ है एक खुबसूरत हिरूईन जो हीरो की परचाई की तरह है हीरो का एक जिगरित दोस्त जो इसके लिए अपनी चान भी दे सकता है फिर एक इमानदार पुलिस ओपसर जो अपने काम को पूरी इमानदारी से पुरा करता है इन सबसे वेबस मा, अत्यचार की मारी जंता, कुछ बुरी लोग और खुब सारा एक्शन इतने मसाले के बाद एक जबदस्त आइटम नमबर जो हेलन की याद दिलाता और खून खराबे के बीच जिराहत देता है फिल्म की कहानी अस्ची के दसक के गुजरात पर आधारित है, जहां रईस अपनी अम्मी के साथ रहता है गर की माली हालात बहुत खराब रहती है, जिससे रईस का दिमाग सुरू सही धंदे की तरफ रहता है रईस बच्पन से ही स्कूल बैक में सराब रखकर सप्लाई करने लगता है, लेकिन बड़े होने के बाद वो खुद का धंदा सुरू करता है अपने दिमाग और निडर्ता से अवेद सराब कारोबारी में बड़ा नाम बन जाता है, सब कुछ ठीक चल रहा होता है, तभी एक के सेपी मजूमदार रईस के पीछे पढ़ जाता है मजूमदार एक कड़क पुलिस वापसर है, जो सराब के अवेद कारोबार को रोकने की कई कोश्टे करता है, तमाम कोश्टों के बावजूद भी रईस उसकी पकर से आजाद ही रहता है कई उतार चड़ाओं से गुजरते हुए इस कहानी का अंत काफी दिल्चस्प होता है, फिल्म का निर्देशन उंदा है, फर्ष टाप काफी कसा हुआ है, लेकिन सिकंड हाप में फिल्म आपको अजीब से रॉबिन हुड जोन में लेकर जाती है यहां अचानक से एंटी हिरो के ख्याल बदलने लगते हैं और वो मसीहा बनने लगता है, सरपट भागती फिल्म हिशकोले लेने लगती है, खैरियत बात करें सिनेमेटो गराफी की, तो के यू मोहनन का काम कमाल का रहा है, फिल्म आपको असी की दसक में ही लेकर जाती है, वही कुछ गाने फिल्म की रबतार पेजा ही सुष्ट कर देते हैं, फिल्म रईस को पूरी तरे सरुखान की फिल्म कहने में दो राएं नहीं है, उनका परदर्शन भी बेहतरीन है, गुसे और फूर्ती से भरे सरुख इस बार अपनी बाहें फैलाते नहीं, बलकि दूसरो को तोड़ते नजर आ रहे हैं, वही नवाजुद्दीन ने ही सांदाल अधाकारी की है, फिल्म में जब जब दोनों कलाकार एक फ्रेम में नजर आये, रोमान चरम पर पहुंचा, मुहमत जीसान अयूब, अतल कुलकर्डी के साथ बाकी कलाकारों ने भी अच्छा काम किया ह हाला कि पाकिस्तानी अधाकारा माहिरा महच एक सो पीस ही लगी है, फिल्म का बैक्ग्राउंड स्कोर बढ़िया है, लेकिन बाकी गानों में सिर्फ लैला में लैला ही कहानी के हिसाब से अच्छा लग रहा है, जैसे ही रईस फिल्म खतम होती है, मन में सवाल आता है कि इस जरूरत क्या है, क्यों बनाई गई है, निर्माता निर्देशक सितारे आखिर कहना क्या चाहते हैं, हिंदी सिनेमा में सैकड़ो फिल्मे हैं, जिन में घोर गरीबी में पला बढ़ा बच्चा, बढ़ा होकर गैंगस्टर नुमा अपराधी बनता है, और कोई जिद्धी पीछे लगा होता है, पुलिस वालों को छकाते हुए फिल्म में छाय रहने वाले हीरो की मौत अंत में पुलिस वाले की गोली से होती है, रैस की कहानी इससे ज्यादा नहीं है, नया क्या है, ना बनिये का दिमाग दिखता है और ना मिया भाई की डेरिंग, सरुक खान चले दिमा रचा जा सकता है, रैस को कालपनिक कहानी मानना आधा सच है, या गुजरात में अवेस राप का कारोबार करने वाले कुख्यात अपराधी अब्दुल लतीव का फिल्मी संस्क्रण है, जिस पर गलेमर का वर्क चड़ा है, लतीव पर 1980-90 के दसक में गांधी की धरती पर अवेस राप के धंदे, हत्या, अपहरर तसकरी के दरजनों मामले समेथ आतंकवादी तथा, बिगडन कारी की रेकलाब अधनियम यानि डाटर तक लगा था, मुंबई बंधमाकों में उसका नाम सीधे नहीं आया, मगर वह आतंकी दाउद इब्राहिम से कनेक्ट और कर पराची में उसका महमान था, लतीप पुलिस की गिरिप्त से फ्रार होने की कोशिस करते हुए मारा गया, रईस की कहानी में लतीप और उससे जुड़े अपराधिक राजनितिक सुत्रों के ताने बाने हैं, यहां रईस को राविन हुड अंदास से रंगते हुए गरीबू यंग मैन अमताब बचन की एंट्री हीरो, फिल्मों की खराब फोटो कापी जैसी है, सहरुक ना गुच्छे और एक्षन में जमते हैं, ना रोमांस करते हुए, पुलिस बने नवाजुतिन सिद्ध की पूरी फिल्म में उन पर हावी है, नवाज फिल्म को ना समालते तो य पहला जिस मोड पर आता है, वहां रैस की प्रिस्तितिया इतनी तनाव भरी हैं, कि यह असर नहीं छोड़ पाता, अगर आप इतने रैस हैं कि ऐसी बासी निरुथक फिल्म पर नोट उड़ा सकते हैं, तो इससे देखें। को नुकसान ना पहुचे, ऐसे में सारा दर्मदार फिल्म की कहानी और उसके कंटेंट पर था, साल के सुरुआत में बाली बुड़ के दो दिखजों की फिल्म एक ही दिन रिलीज होने से दर्सकों के सामने बड़ी उलजन थी, रैस फिल्म की कहानी सबसे बड़ी खासियत ह कि ये सहरुखान की पहली पूरी एक्सन फिल्म है, सहरुखान के अगने की तारीफ करनी पड़ेगी, कैंगेश्टर की भूमका को उन्होंने इतनी बाखुबी से निभाया है, अबनी का मामले में नाचिदुन सिद्धी भी इस फिल्म में बराबर खड़े दिखते हैं, फि फिल्म की कहानी में कुछ भी नया नहीं लगता है, इस तरह की गंगेश्टर फिल्में पहले भी कई बार बन चुकी हैं, इस फिल्म में आपको अमिताब की अगनी पत, आजे देगन की वन्स अपाने टाइम इन मंबई, जैसी फिल्मों की जलक नजर आती है, लगता है कि उ बॉलिवुड के किंग सहरु खान के अभिने से सजी फिल्म रईस 25 जनूरी को सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी थी, दर्सक लंबे वक्त से फिल्म के परदर्सन का इंतिजार कर रहे थे, इसके टेलर और गानों को काफी पसंद किया गया था, सहरु खान ने इसके प्रमो गुजरात में रहने वाले एक छोटे बच्चे रईस आलम की है, जो गरीबी के कारण सराब तसक्री के धंदे में पढ़ जाता है, उसका सपना है कि एक दिन वो बहुत बड़ा बिजनिसमैन बनेगा, पढ़ाई के साथ साथ वा सराब बिचने का भी काम करता है, उसकी माने हमेशा उसे सिखाया है कि कोई दंदा छोटा नहीं होता, और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता, बस मा की इस बात को ध्यान में रखकर सराब की तिसकरी करते हुए, वह बच्चा एक बड़ा हो जाता है, देखते ही देखते हुए गुजरात का एक बड़ा सराब माफ फिल्म में सहरु खान एक अलग ही अंदाज में नजर आये थे वह बहतरीन डालाग बाजी करते हुए भी दिखाए दे रहे थे एक बार फिर वह इस फिल्म में दर्सकों का दिल यतने में कामयाब हुए थे वही दूसरी तरफ नाजी दिन सिद्धी ने भी पूलिस अधिकारी के किल्दार को बाख़ोबी पर्दे पर उतारा था अब इन्हें से लेकर उन्होंने समधों को सांधार धंक से परदे पर पेस्ट किया था पाकिस्तानी अद्यकारा माहिरा खान के बात करे तो बहुत खुबसूरत नजर आ रही थी लेकिन वा कुछ ही सेन में नजर आई हैं बहुमत जिसान आयोब राज़णा और तनू बेट समनू रिटरंस के बाद एक बार फिर इस फिलम में जबरदस्त रॉल में दिखे थे राहुल डुलकिया ने रईस को 90 के दसक कर दिखाने की पूरी मिनत की है इस फिलम को देखते हुए कई जगहों पर आपको पराने दोर की फिलमे याद आ जाएंगी जिसमें हर कोई हीरो के सामने आकर कमजोर हो जाता है वही हीरो का अपनी मा की और बेंतिहा प्यार दिखाय गया है फिलम में सहरुखान का होना उनके फैंस के लिए देखना यही सबसे बड़ा कारण साबित होता है वही इसमें आपको बहतरीन डालॉग बाची एक्षान रोमान्स और ट्रामा एक साथ देखने को मिलेंगे फिलम के गाने पहले ही हीट हो चके थे सनी लेवनी का लैला अंदाज आपको दिवाना बना देगा मूवी की कहानी को लेकर कयास लगाय जा रहे थे कि यह मूवी असी और नबे के दसक में गुजरात के अवे सराब का दंदा करने वाले गैंगेश्टर अब्दुललतीब पराधारी थे लतीब का गुजरात में अवे सराब का बड़ा समराज था अब्दुललतीब एहमदाबाद की गरीब बस्ती में पला बढ़ा था उसे जल्दी समझ आ गया था कि बिना पैसे और पावर से अच्छी जिन्दगी को नहीं जिया जा सकता लतीब के पिता तंबागू बेशते थे उसने अपने घरवालों की मदद के लिए छोटी ही उमर में जुआ घरों में काम करना सुरू कर दिया लतीब के साथ भाई बहन थे अब्दुललतीब अपराध जगत में पहली बार उस वक्त रूबरू हुए जब उसकी मुलाकात मंजूर अली से हुई मंजूर अली एक जुआ घर चलाता था मंजूर ने जब लतीब के एक अवेज स्राव के धंदे वाली चिगए पर काम करते देखा तो उसे अपने बिजनेस की बागडोर संभाला लतीब जल्द ही अवेज स्राव के धंदे में नियम सीखता गया और उसने कुछ ही सालों में अपनी ही एक गैंग खड़ी कर ली अवेज स्राव के धंदे के लिए डिस्ट्रीब्यूटर्स, रिलेटर्स, रिटेलर्स, सप्लायर्स, एकसाइज, विभाग और प्लिस से संपर्क बना लिए इसके बाद उसका धंदा चल निकला इसी तरह उसके राजनीती में भी अच्छे संपर्क बन गए इसके साथ ही उसने राज में अवेज स्राव के धंदे का एक बड़ा समराज ख़ड़ा कर दिया इस दोरान लतीब एक राजनीतिक पार्टी के मुख निसान बन गए लतीब पूरे गुजरात में एक आधिकार चाहते थे इसलिए उसने अपने प्रतिदंती गुटो को खतम कर दिया ऐसे में यह एक राजनीतिक मुद्दा बन गया 1990 में भाजपा ने इसका फाइदा विधानसभा चुनाव में उठाने की कोशिस की लेकिन लतीब जनता दलके नेतरत के नजदीक थे जनता पार्टी भाजपा की सहोगी पार्टी थी ऐसे में यह सुल्जा लिया गया हाला कि जब 1995 में भाजपा ने अकेले लड़ने का फैसला किया तो लतीब को फिर टार्गेट बनाया गया इसमें पार्टी को इसका अच्छा फाइदा भी हुआ अंडोवर्ट दान दाओद इबराहिम से नजदीकियों की वज़े से उसके अवेस राप के कारोबार में गराउट आई थी उस पर 1992 के मुंबई बलास्ट में हथियार सप्लाई करने का भी सक था हाला कि उसका नाम दंगे के 198 आरोपियों में भी सामिल नहीं किया गया उसने एक बार पुझताश के दोरान या भी स्युकार किया कि जब वह 15 महीने कराजी में रहा तो नियमित दाओद इबराहिम से मिलता था हाला कि उसकी मलाकात बिजनेश के सिलसले में होती थी गुजरात में जब लतीब का अवेस राप का करोबार चलता था तो उस पर 97 केस दर्च थे जिसमें 15 केस हत्या के सामिल थे उसे 10 अक्टूबर 1995 को ATS ने दिल्ली के जामा मजजिस से गिरिपतार किया था ATS ने उसे दो महिने तक धोड़ा था इसके बाद वह ATS के हत्ये चढ़ा दो साल बाद अब्दूल लतीब को उस वक्त इंकाउंटर में मार गिरा गया जब वह बचकर भागने की कोशिस कर रहा था उसकी गिरिपतारी और इंकाउंटर भाजबा के पच्छ में हुई थी सहरुख खान की मूवी रैस के निर्मातावा का कहना है कि अब्दूल लतीब की कहानी से कुछ पहलू जरू लिये गये हैं लेकिन मूवी की कहानी का उनसे कोई लेना देना नहीं है रैस बॉक्स अफिस पर वो सफलता नहीं पराप्त कर सकी थी जिसकी इसकी उम्मीद की जा रही थी फिल्म बहतरीन थी कमी थी तो सिर्फ सॉलिट एक्शन की ये दूआ भी अस्तर का होता तो निश्ची रूप से फिल्म ने तीन सो करोड से जदा का कारुबार किया होता खर आज इस फिल्म को दुबारा से देखने का मौका मिला फिल्म देखते समय ऐसा महसूस हुआ कि अभी हाल ही में हमने इसी तरह के कतानक पर एक आधरित ब्लॉक बास्टर फिल्म देखी है राइस को देखते हुए लगा कि यह तो पुषपाद राइस की कहानी है एक दलित बेक्त की लगता से धन की कहानी जो खुद को अवेद व्यापार बेवसाय में पाता है अपने भरोसे मंद दोस्त के साथ और कानून के साथ संगर्ष करता है क्या हम अलू अर्जुन की पुषपाद राइस या सहरुखान की राइस के बारे में बात कर रहे हैं सुपर हिट फिल्म सहरुखान के सभी परसंसकों के लिए एक टिर थी पच्पाती लगाने के जोखिम पर वा कभी इतने अच्छे नहीं दिखे फिल्म बॉक्स आपिस पर रितिक रोसन की काबिल के साथ और बॉक्स आपिस रुपोर्ट से पता चलता है कि इस काबिल से कम कमाई की रइस आज भी एक परसंसक पसंदीदा है रइस के बाद हमने सहरुखान को जब हैरी मेड सोजल और जीरो में देखा कि खान के परसंसक उस फिल्म को भोल नहीं पाएंगे इसलिए हम सहरुखान की अगली पठान के प्रत्यासा में रइस को फिर से देख रहे हैं अब हमारी तरह सहरुखान के कई अन्य परसंसक भी फिल्म को फिर से देख रहे हैं और क्या लगता है उन्हें भी हमारी तरह राइस और नई राष्टी संसनी अलू अर जिनकी पुषपा दराइस के बीच एक अनोखी समानता दिखाई दे रही है अब राइक टूरिच एक पसंदीदा सिनेमाई ट्रॉप है इस अवसर पर उभरे दिलितना एक गरीबी और अनिचनोतियों से लगते हुए जो उनके रास्ते में आ सकते हैं और रंत में विजई होकर उभरना कुछ ऐसा है जिससे हम सिनेमाई परदे पर देखना पसंद करते हैं बेसक राइस और पुषपा दोनों हमें वह देते हैं कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है हम देखते हैं कि पुषपा राज और राइस आलम दोनों अपने जिवन को बेहतर बनाने के लिए स्मार्ट और कड़ी मेहनत करते हैं उनकी चितर बुद्धी ही उनका एक मातर हंतियार है और फैसा कमाना ही उनका एक मातर उद्दे से है आखिरकार हम देखते हैं कि दोनों अपने अपने सिटिकेट के निता बनते हुए अपने खेल के सीर्ज पर पहुंजाते हैं दोनों आवेद ब्याबार में सामिल है जो उन्हें नायक बिरोधी चाया भी देता है और यह कुछ हैसा है जिसे हम हमेशा प्यार करते हैं खास कर जब सहरु खान की बात आती है सहरु खान की फिल्म रईस अब्दुल लतीब की जिंदगी पर आधारित बताई जा रही है आईए जानते हैं अब्दुल लतीब के बारे में कुछ बाते जो सायत आपको नहीं पता होंगी 1951 में जन्मे अब्दुल लतीब ने सुरुवाती दोर में गुजरात के हमदाबाद में एक जुए और सराब के ठेके पर 30 रुपए महिने की नौकरी से की थी उसमें गुजरात में सराब बंदी लागू थी इसी के चलते लतीब को तसकरी के धंदे में पैसा दिखने लगा और वो इस कारोबार में घुज गया एक पुलिस आपसर ने बताया कि उन दिनों लतीब पागलो की तरह पैसे चाप रहा था वो अस्थानी पुलिस वालों को हापता और महिगे गिप्ट देता था कांस्टेबल से इंस्पेक्टर तक उसमें गिप्ट लेने वालों में थे पुलिस वालों को सबक सिखाने के लिए लतीब ने निताओ से संपर्क बढ़ाना शुरू कर दिया उसने राजनितिक दलों को चंदा देने शुरू कर दिया 1980 के देशक में एहमदाबाद में कई बार दंगे हुए लतीब ने उस समय दंगा पेड़तों की बड़ी मदद की गरीबों और पेड़तों की मदद करके लतीब ने एहमदाबाद में राविन हुड जैसे छबी पना ली सराम माफिया और गेंगस्टर अब्दुल लतीब ने 1986-87 में एहमदाबाद नगरपाल का चुनाओ में पांच सीटों पर एक साथ जीत हांसिल की थी गुजरात में हुई कई हत्याओं में लतीब का नाम सामने आया जिसके बाल लतीब 1992 में दुबई के रास्ते पाकिस्तान भाग गया था 1995 में गुजरात एंटी टेरिरिज्म इसकुएट ने लतीब को पुरानी दिल्ली के एक PCO बोस से ग्रिपतार किया लतीब करीब दो साल तक साबर मती जेल में रहा पुलिस के अनुसार नौमबर 1997 में लतीब ने भागने की कोशिश की और पुलिस मुटवेर में मारा गया सहरु खान एक बाठीट में अपनी फिल्म अपने किरदार और नोटबंधी के बारे में बात करते हुए सहरु खान ने कहा था फिल्म रईस में मेरे किरदार की कहानी 7 साल से 47 साल तक ही है फिल्म में मेरे लुक को बढ़ती उमर के साथ बदलता हुआ दिखाय जाएगा फिल्म के पोस्टर में जो दाड़ी वाला लुक है वा मेरी अम्तियाज अली की फिल्म के लिए भी काम आ गया क्योंकि अम्तियाज को भी मेरी दाड़ी वाला लुक ही चाहिए था क्योंकि उनकी फिल्म का करेक्टर पंजाबी है तो थोड़ी पंजाबी वाली दाड़ी के साथ इम्तियाज की फिल्म में नजर आऊंगा सहरुखान रईस में अपने नगेटिव रोल को ही अपनी ही फिल्म डान के किरदार से तुलना करते हुए बताते हैं दोनों ही नगेटिव करदारों में फर्क है डान जो भी करता है सब स्टाइलिस सेक्सी और कूल लगता है और आप उसके लिए यही सोचेंगे कि डान को कभी मारा ना जाए रैस के किरदार अपनी गलतियों की जिम्मेदारी लेना जानता है और गलती करने की इसकी कोई लिमिट नहीं है वो अपने धंदे से बड़ा किसी मजहब को नहीं मानता खबरे थी कि रैस के किरदार गुजरात के गैंगेश्टर और सराब माफिया अब्दलातिव की जिन्दगी पर आधारी थे सेरु कहते हैं ये बात बिलकुल गलत है रैस की कहानी बिलकुल काल्पनिक कहानी है जो 90 के दसक पर बेश्ट है मुझे लगता है कनफ्यूजन इसलिए है क्योंकि हमारे लेकर निल्देसक और फिलम की प्रस्ट भूम गुजरात की है हमें इसके लिए एक नोटिस भी आया था लेकिन इसमें कोई भी सचाई नहीं है ये फिलम किसी भी जिंदा ये मर शुके इंसान की कहानी नहीं है मैंने इसके उपर बनी एक गुजराती फिलम देखी है हम वही फिलम फिर से क्यों बनाएंगे रेस में सन्नी लिउनी पर सुपर हिट गाना लैला में लैला फिलमाया है इस पर सहरू कहते हैं कि सनी का गाना कोई आइटम नंबर नहीं है जब फिल्म देखे गए तो पता चलेगा कि सनी का पार्ट फिल्म के लिए कितना जरूरी है फिल्म 90 के दसक की है तो हमने सुचा कि उस समय अगर कोई बार में जाता था तो काउन सा गाना बसता रहा होगा हमें लगा कि उस समय का सबसे हिट गाना तो यही था बस हमने इस गाने के अधिकार ले लिए वही नोटबंदी पर सहरू कहते हैं अब तो आमिर खान की फिल्म दंगल ने अपने बिजनेस से साबित कर दिया है मेरी फिल्म डियर जिन्दगी भी आई थी और हमने जितना सोचा था उतना बिजनेस फिल्म ने किया नोटबंदी से आने वाला समय ब्रस्टाचार और काले दंग से मुगत होगा तो थोड़ी बहुत परेसानी हो रही है तीन दसक परानी कहानी देखने के बाद आपके पास कहने सुनने को कुछ नहीं बचता सतर के दसक की कहानी लेकर आई फिल्म रैस एक गुजराती स्मगलर के इर्द गिर्द घुमती है रैस भाई जिन्हें पूरा गुजरात राविन होड़ बानता है लेकिन पुलिस की नजर में रैस एक अपरादी है पूरी फिल्म में आपको बस चोर पुलिस का खेल दिखाए देगा और अन्त वही पुरानी जमाने के स्टाइल में हुआ रैस के इस्टेंट देखकर आपको इंडियाज गौट टैलेंट के पृतिभागी याद आएंगे जो अपने मूव से दर्शकों से ताली बजवाते हैं एक्टिंग की बात करिते सहरुक ने अपने स्टैल से अलग हटकर वास्तों के संजिदत की नकल उतारी है बस फर्क इतना है कि वास्तों में संजिदत पच्चास तोला की चैन पहनते थे जबकि रैस गोल्ड का चिसमा लगाते हैं अब समझने याथा है पहले से तैथा की शूटिंग के दोरान सहरुक खान के अंदर कुछ ज़्यादा ही समा गये और यहाँ सब देखकर रोमांज कम हसी ज़्यादा आती है नौाजुदिन के बात करें तो उन्होंने अच्छी एक्टिंग की है सही बात कहें तो नौाज के दम पर फिल्म में कुछ चान आती है माहिरा को बस जगए भरने के लिए रखा गया है उनकी ज़्यादा जरूरत नहीं थी फिल्म देखने क्यों गए इसकी कोई ठोस होजे नहीं मिलती फिल्म में ना तो कोई मोटिव है और ना ही कोई मोटिवेशनल वह मनोरंजन के बात करें तो यहाँ कहानी निम्न दरजे की है और रही बात गानों की तोया बेवजे और बेवक्त दिखाई पड़ते हैं सही माइनों में देखा जाये तो गानों को वहाँ रखना चाहिए जहां फिल्म के कहानी नीची गिर्ती दिखती है फिल्म के अंत में जो मैसे जाता है वह भी बेतुका लगता है आप सोसल वर्क करते हैं तो अपराद करना जायज है यह बास समझ नहीं आती इदर दर्सक सहरु खान की फिल्म रईस का बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे उधर खबर आ रही थी कि रईस अब मुस्किल में फश सकती है यह फिल्म गुजरात के जैंगेश्टर है अब्दुल लतीब के जीवन पर आधारित बताई जा रही थी लतीब के बेटे एहमदाबाद की एक कोट में पिटीशन फाइल की थी जिसमें पिता का नाम खराब करने का आरोप लगाते हुए 101 करोड रुपे की मानहानी का दावा भी ठोका था मुस्ताग ने सहरु खान पर इस फिल्म के जरिये अपने पिता का नाम खराब करने का आरोप लगाया था साथ ही फिल्म की रिलीज और प्रमोशनल माटेरियल के जारी होने पर भी रोग की मांग की थी उनका दावा था कि फिल्म के दूसरे हिस्से में लतीब को गलित तरीके से पेस किया गया है मुस्ताग का कहना था कि लतीब को गुजरे कई साल हो चुके हैं आज उनका परिवार एक अच्छी और इजददार जिंदगी जी रहा है ऐसे में एक बार फिर जब उन लोगों का नाम लतीब के नाम के साथ जोड़ा जा रहा था तो उससे उनकी परेशानिया और बढ़ रही थी मुस्ताग का कहना था कि फिल्म की स्क्रिप्ट लिखे जाते वक्त कुछ लोग उनकी फैमली से मिलने आये थे प्रोडूसर इस बात का परचार भी कर रहे थे कि फिल्म लतीब की जिंदगी पर आधारित है अगर इस सच है तो इस फिल्म की कहानी का अंदाज़ा लतीब को जानकर ही लगाया जा सकता है आये जानते हैं कौन था डाउन लतीब अहमदाबाद के दरियापुर इलाके में रहने वाले अब्दुल लतीब कालूपुर और ब्रीज के पास देशे सराफ बेचनी की शुरुआत कर क्राइम के दुनिया में कदम रखा था दीरे दीरे उसने अंग्रेजी सराफ बेचनी भी सुरू कर दी इससे अच्छी कमाई कर लेने के बार नतीब ने सहर के कोक इलाके में रहने वाले बदमासों को अपनी गैंग में सामिल कर लिया लतीब ने हतियार सपलाई करने वाले सरीव खान से हाथ मिलाया और सराफ के साथ साथ हतियारों का भी तसक्री करने लगा कुछ ही सालों में लतीब गैंगश्टर बन चुका था लेकिन किसी भी गैंगवार में वह खुश सामने नहीं रहा लतीब ने चालाकी से कई छोटी मोटी गैंग में फूट डलवाई और उनके साथियों को अपनी गैंग में मिला लिया इस तरह एमदाबाद के बाद उसका दबदबा पूरे गुजरात में फैल गया लतीब ने गुजरात में अवे सराब बेचने का नेटवर्क तो इसकदर खड़ा कर लिया था कि कोई भी अवे सराब बेचने वाला बिना उसकी मरजी से सराब नहीं बेच सकता था उसे सराब लतीब से ही खरीदनी परती थी सहर के मुस्लिम इलाकों में लतीब गरीबों के लिए मसीहा माना जाने लगा था क्योंकि वह बेरोजगार यूकों को अपनी गैंक में सामिल कर लेता था उसकी वज़े से उसे पॉलिटिकल सपोर्ट भी मिलने लगा बताया जाता है कि उस वक्त अंडर वड़दान दाओद इबराहिम भी वड़ोदरा में ड्रक्स का नेटवर्क खड़ा कर चुका था एक बार दाओद और लतीब के बीच गैंगवार छिड़ गई लतीब के गुर्गों ने दाओद को घेर लिया था और दाओद को वड़ोदरा से भागना पड़ा लतीब गुजराद में 40 से भी जएदा हत्याओ का अरोपी था जबकि उतने ही किडनेपिंग केस भी उस पर थे अब्दुल लतीब को 1995 में दिल्ली से गिरिपतार किया गया था जिसके बाद उसे साबर मती जेल अहमदाबाद में रखा गया पर जेल में भी लतीब का कारोबार चलता रहा गुजराद के पहले और आकरी अंडर वाड़दान अब्दुल लतीब से की ताकत का अंदाजा इसी बास से लगाया जा सकता है कि 1986 के अहमदाबाद महानगरपाल का चुनाव में लतीब एक साथ पांच सीटो पर भारी बहुमत से जीता था और वो भी साबर मती सेंटरल जेल में बैठे बैठे नॉमबर 1997 में अब्दुल लतीब को गुजराद पुलिस ने एक एंकाउंटर में मार गिराया उस वक्त वा भागने की फिराक में था लतीब के खतम होने के साथ ही गुजराद में उसका पूरा नेटवर्क बेखतम हो गया अब लतीब की जिंदगी के इन पहलों को देखकर क्या कहे क्या ये फिल्म रईस की कहानी है हाला कि फिल्म निर्देसक राहूल डुलाकिया इस बासे साफ हिंकार करते रहे हैं कि ये फिल्म लतीब की जिंदगी पर आधारित है फिल्म रईस एक आदमी जिसका नाम रईस आलम था की जिंदगी पर से प्रिरित होकर बनाई गई है फिल्म असी और नबे के दसक के गुजरात पर बनी है या राइस के रिष्टों और तेजी से आगे बढ़ने की कहानी है जिसमें वाखाली हाथ आने के बाद एक बड़ा समराज खड़ा कर लेता है उसका आउधा पूरे राज में सबसे अधिक दाकतवार आदमी का हो जाता है गैंगेश्टर से कुछ कम रैस एक मैनेजर की तरह काम करता है वा लोगों में अपनी पॉर्ट बना लेता है और उसका भरोसा जीत लेता है उसका अपना काम करने का स्टाइल बेजोड इच्छा सकती और सोने जैसा दिल की बड़ुलत वा जनता में बेहद लोग प्रीव हो जाता है उसके किवदार की कई परते हैं उसके कई चेहरे हैं जिनके कार लोग उससे डरते हैं प्यार करते हैं और पूझते हैं हमेशा वक्त के आगे की सोंच रखने वाला रैस अपने राष्टे की रुकाओड बनने वाली हर चीज और आदमी को पूरी त्रेसस साफ कर देता है उसके समराज की नियुत तब हिलती है जब उसके सामने किसी भी तरह के अपराद को सहन ना करने वाला पुलिस आपसर आ जाता है इस आफसर की जिन्दगी का एक ही मक्सद होता है क्राइम का खातमा आगे जो होता है वहा है रईस और आफसर के बीच की जंग जो फिलम को आगे बढ़ाती है रईस अपराद पर आधारित हिंदी भासा में बनी एक भारती एक्षन थिलर फिल्म है इसका निर्देशन राहुल डोलकिया ने किया है इसका निर्मार फराहन अक्तर, रितेश सिधवानी और गवरी खान ने किया है इसका निर्मार अपरेल 2015 में सुरू हुआ इसमें सहरुख खान, माहिरा खान और नवाजुद दिन सिद्ध की मुखी किलदार में है फिल्म में अबनेतरी सन्नी लोयन एक बिसेज गाने में सहरुख खान के साथ है फिल्म को गुजरात के अपराधी अब्दुल लतीप पर आधारित बताया जा रहा था पर फिल्म निर्माताओं ने आस्पष्ट कर दिया कि फिल्म की कहानी पूरी तरह से कालपनिक है जिसका किसी भी वक्ति से कोई लेना देना नहीं है फिल्म 25 जनूरी 2017 को सिनेमा घरों में पर दर्शित हुई थी फिल्म 1960 के दिसक के मदिसो शुरू होती है और 1991 में समाप्त होती है जैसा कि फिल्म में एक अखबार की तारिक से रैस गुजरात के फदेपुर में रहता है एक ऐसा राज जहां सराब बंदी लागू है और बहुत कम अमर में कानूनी सराब के दंदे में सामिल हो जाता है साहिद के साथ वह एक गंगेश्टर जहराज के लिए काम करता है जो पुलिस को रिस्वत देकर अवैद रुप से सराब की तसक्री करता है रैस अपनी इमा के दर्सन से जीता है वह हर बेवसाय अच्छा है और कोई भी धर्म किसी भी बेवसाय से बड़ा नहीं है क्योंकि यह किसी को नुकसान नहीं पहुँचाता है रैस जैराज के साथ भाग लेने का फैसला करता है और खुद ही काम करना सुरू कर देता है वह मुंबई में मुसा भाई से मिलता है और उसकी मदद से वह अपना बूट लेगिंग बेवसाय सुरू करता है इसी बीचे कि मांदार पुलिस अधिकारी इंस्पेक्टर जे ए मजुमदार फतेपुर में स्थांतरित होता है ए मजुमदार पतेपुर में स्थांतरित होता है और सराब डीलरों पर बड़ी कारवाई सुरू करता है फिल्म की सूटिंग अपरेल 2015 में सुरू हुई फिल्म की सूटिंग मुंबई में की गई और शिट को एहमदाबाद की मालिन बस्तियों को चितरित करने के लिए फिर से तयार किया गया फिल्म का आखरी स्थिडूल जनुरी 2016 में गुजरात में सूट किया गया था बिलोद के बावजोत फिल्म को जनुरी और फरवरी 2016 के बीच बिना किसी बवधान के भुज में सूट किया गया प्राचेन मजजित और मकबरे परसर सरखेस रोचा में आहमदाबाद में शूटिंग के लिए भारती पुरातत तुसरवेचर द्वारा मंजोरी जारी की गयी थी रैस के लिए संगीत राम संपत ने दिया है जावेद अक्तिर ने फिल्म के गाने लिखे हैं फिल्म के संगीत अधिकारों का अधिगरहड जी म्यूजिक कमपनी ने किया है फिल्म का गाना लैला मैं लैला रैस फिल्म की कहानी यूतो साधारड कही जा सकती है लेकिन फिल्म को सांधार तरीके से पेज किया गया है इस फिल्म का निदेशन राहूल डुलकिया ने किया है पूरी फिल्म मनुरंजन एक्षन और रमांस के रंगों से भरी हुई है या फिल्म गुजरात में अवेसराब का करोबार करने वाले कुख्यात अपरादी अब्दुललतीब का फिल्मी संस्क्रड है जिस पर ग्लैमर का तर्का लगा दिया गया है लतीपर 1980-90 के दसक में गांधी की धर्ती पर अवेसराब के धन दे हत्या अपरहड तसकरी के दर्जनों मामले समय आतंगवादी एंटाडा तक लगा था फिल्म की कहानी गुजरात के फतेपुर से सुरू होती है जहां रईस का बच्पन अपनी मा की साथ गरीबी में गुजर रहा है फिल्म रईस की कहानी 1980 के दोर में गुजरात के इर्दगिर्द घुमती है या फिल्म रईस नाम के एक सक्स के बारे में बताती है जो जिन्दिगी में कुछ बड़ा करना चाहता है किंग खान की या फिल्म रईस की जिन्दगी में आते उतार चड़ा को दिखाती है फिल्म में दिखाया गया है कि किस तरह से जीरो से सुरू होकर रईस एक बड़ा समराज खड़ा कर लेता है रईस अपनी मा की बात कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता को गांट बानकर आगे बढ़ता है और अवेस राव के कारोबार करने लगता है रईस कामयाबी की सीड़िया अपने चर्टा चला जाता है लेकिन उसकी मुश्किलत तब बढ़ जाती है जब उसके इलाके में पुलिस वापसर जैदीब मजुमदार आता है जो अवेस राव कारोबरियो के रईस को अपने इलाके की रहने वाली मुश्किलत अपना घर भी बचा लेता है फिर दिरे दिरे रईस गुजरात में बड़ा नाम बन जाता है और वहाँ का डाउन बन जाता है रईस अपने इलाके का मसीहा भी है और फिर उसके बाद फिल्म की कहानी कई जगहों पर यूटर्न लेती है रईस फिल्म की दो खास बाते हैं हिक्टिंग के लिहास से सहरु खान को नवाजु दिन सिद्की ने बराबर की टक कर दी है सहरु खान को देखकर ऐसा लगता है जैसे वह किलदार में पूरी तरह समा गये हों चाल, ढाल, डायलॉग, डिलीवरी और हाव भाव पूरी तरह से उसी किलदार का नजर आता है जो उन्होंने परदे पर निभाया है नौजु दिन सिद्की ने अभिने के मामले में सहरु खान को कड़ी टक कर दी है फिल्म कुछ जगोह पर कमजोर पड़ी भी है तो वह इन दोनों अभिनताओं ने अपने एक्टिंग से संभाल लिया है और इस कमी को जलकने नहीं दी है पाकिस्तानी अदाकारा महिरा खान किया बाली बुड में पहली फिल्म है एक्टिंग के लिहास से उनके पास जदा कुछ करने का स्कॉप नहीं बजा था पिर भी उन्होंने अदाकारी अच्छी की है महिरा के साथ सेरुख खान का रोवांटिक एंगल भी अच्छा है फिल्म में महिरा खान बहुत खुबसूरत दिखी है सेरुख खान के साथ उनकी कमेश्टरी चासती है रेश के समाद आपको ताली और शीटिया बजाने को भी वास कर देंगे इसकी रिप्रिकासी हुई है और सिंस का फिल्मांकन भी दमदार है बैगराउंड इसकोर ने फिल्म में जान डाल दी है संगीत के बात करे तो उड़ी उड़ी जाए जालिमा लैला में लैला जैसे गाने पहले ही हीट हो चगे थे फिल्म के गाने भी इसका एक आहम हिस्सा हो गया है फिल्म के लंबाई थोड़ी ज्यादा लगती है इसे एडिटिंग का थोड़ा छोटा किया जा सकता था लेकिन कुल मिला कर आप सरुखान के फैन है और एक मनुरंज़क फिल्म देखना चाहते हैं तो आप या फिल्म देख सकते हैं अक्सर सोचा कि गैंगेश्टर अपरादियो और अंडर वर्ड पर बनने वाली फिल्मों में कुछ ऐसी बात तो जरूर है कि क्यों पूरी दुनिया भर के अनेक फिल्ममेकर्स इस सैली की फिल्मों से इतने अकर्षित हैं हाला कि मैं सैली की फिल्मों का जबरदस्ट पर संसक नहीं हूँ लेकिन साथ ही मुझे या कहना होगा कि मैंने मुंबई में बनी क्राइम बेस्ट फिल्में इन फिल्मों में फिल्म इंडिस्ट्री के कई सारे बड़े नाम जुड़े थे मेरे मन में एक अमित चाप छोड़ने के अलावा इन फिल्मों ने समय समय की रेत पर भी एक अमित चाप छोड़ी रैस के बारे में जबरदस्ट अटकले हैं इस फिल्म की कहानी असल जिंदगी से प्रेरित है या असल जिंदगी के किरदारों पर आधारित है सच कहों तो फिल्म में दिखाएगे किरदारों की परमारिकता पर टिपड़ी करने के लिए अटकलों को जाचने के लिए मैं सही सक्स नहीं हूँ लेकिन एक सिने प्रेमी होने के नाते मुझे अश्युकार करना होगा कि रैस ने मुझे अपनी दुनिया में पहुँचा दिया अपराधियों के जीवन पर आधारी ज्यादातर फिल्मों की एक सुनस्चित परकठा होती है एक आदमी का जुर्म का रास्ता अपनाना उसका एक नामी गिरामी अपराध ही बन जाना अमीर और प्रभाव सारी लोगों में उठना बैठना लेकिन आखर में कानून के हाथों सब हिसाब किताब बराबर हो जाना रैस भी ऐसी ही खाका प्लाट लाइन पेस करती है अंतर सिर्फ रितना है कि इस सेले की कई फिल्मों की तुलना में या फिल्म दस्ट कोड में अधिक त्यतार तो वादी है निर्देसक राहुल डुलकिया ने रैस में एक दमदार पावर प्ले और रैस वा इमानदार पुलिस वाले जैदीब के बीच चुई है बिल्ली जैसा पीछा बहुती प्रभावसारी ढंक से दर्शाया है मेरी रैस से यही इस फिल्म का मुख्याधार है या कहने के बाद मैं स्विकार करता हूँ जो फिल्म को एक उचाई पर लेकर जाता है ओ है सहरुख खान और नौाचुतिन सिद्धकी जिन्होंने अपने अपने हिस्से के बेहतरिन किरदार निभाये सन 1980 की दिसकी प्रिष्ट भूम में रैस सिस्टम प्रडाली को हराने की कोशिस करता है और अपनी सर्तों पर सफल भी हो जाता है उद्धम सिल्ता के लिए उसका प्राकरतिक सुभाओ और अपने लच्चों को परात करने के दोरान कभी हार ना मानने वाले द्रड़ संकल्प ने उसे प्यार और ड्राउना दोनों बना दिया उसे प्यारा और ड्राउना दोनों बना दिया और फिर होती है प्लिस वाले जैदीप जिसने अपरात को खतम करने और रईस के समराज को खतम करने की प्रतेग्या ली है की इंडरी बीते हुई युक को एक बार फिर से बनाना वाकई बहुत मुश्किल काम है लेकिन सबसे मुश्किल हिस्सा है वरतमान के दर्सकों जिने उन किरदारों और युक के बारे में कोई जानकारी नहीं है को सामिल करना प्रोडक्शन के बिना किसी गलती के उस युक को बहतरी धंक से बनाया है डुलकिया और उनके लेखक की टीम ने इस बात का पूरा ख्यार रखा कि फिल्म की लिखिश समागिरी इतनी सक्तिसाली हो को दर्सक तलीनिता से फिल्म कमा जाले प्रडाम सरुपिया फिल्म ना किवल नाइंटीन एटी के दसक की यादे ताजा करती है बलकि आपको उन बीते दिनों को महसूस भी कराती है और इसलिए इसके किरदारों और एप्रिशोर्स जो फिल्म में हाईलाइट किये गए हैं का धन्यवाद डुलकिया वास्तों में कट्टर बेवसाइक फिल्म निर्माता होने के लिए नहीं जाने जाते हैं लेकिन जब आप इनके काम करने का तरीका देखते हैं तो आपको खुद बाखुदिया महसूस हो जाता है कुन का जुकाओ वस्तोइकता में जदा है बजाए करतिमिकता के लेकिन रईस के बारे में बात करें तो रईस में वस्तोइकता और मसाला दोनों ही अच्चारजनक रूप से जोड़ा है फिल्म की कहानी बिना जोड़के सिधे रूमान से कौन किस्से बढ़के के खेल की और रुक कर लेती है जब चोर पुलिस की भिरत होती है ये एक बड़े बजट की फिल्म है और सहरुक और ढुलकिया ये भली बाती जानते हैं कि दाओं बड़ा है उन्होंने वास्त्विक्ता को बनाए रखा है और इस बात का ख्यार रखा है कि फिल्म की गती और उर्जा कदाचित कम न हो लेकिन सबसे मातपूर बात ये है कि उन्होंने सहरुकान के करोड़ों पर संसकों को जरा भी निरास नहीं किया है एक कहानी वक्ता के रूम में वह लीप लेते हैं और लिकिस समाकरी के साथ पूरा नयाय करते हैं और साथ ही फिल्म के हर किलदार से उनकी बेहतरिन परफॉर्मेंस को निचोड़ने में कामयाब रहते हैं फिल्म का फर्ष्ट हाप आपकी उत्सकता को खोल कर रख देता है और फिर आप सिकंड हाप देखने के लिए ललायत हो जाते हैं लेकिन यहाँ समस्या पैदा होती है इंटर मिसन के बाद फिल्म की घती धीमी पड़ जाती है और रोमांटिक गीत और कुछ सिकंड सीन भी फल हो जाते हैं सोकर है फिल्म फिर से अपनी रफ़तार पकड़ती है जब रईस की जिंदगी में एक नाटकी मोड लेती है जो कि फिल्म का हाई वर्टेज क्लाइमेक्स है फिल्म का साउंट्रेक अच्छा है हाला कि फिल्म के डान्स और गीत में थोड़ी और गुंजाईस हो सकती थी फिल्म के गाने लैला में लैला और जालमा गाना पहले से दर्सकों के बीच में काफी लोगप्री हो गए थे हाला कि लैला में लैला गाना के मातपोर मोड पर आता है और कहानी को आगे ले जाता है बैगराउंड इसकोर पर भाहुत पादक है बिसेस रूपस सिगनेशर टून जिसे कतानक में उधारत पूरोक इस्तिमाल किया गया पिल्म की सिनुमेटोग्राफिय ने सिल्यू लैड पर अस्तानों को बहुत ही सांदार ढंक से कैप्चर किया है एडिटिंग एकदम कसा हुआ है दर्शकों को ध्यान में रकर डालाग बनाये गए जो अपना असर छोड़ते हैं बनिये का दिमाग और मिया बाई की डेरिंग और अम्मी जान कहती थी कि कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता जैसे कई डालाग पहले ही दर्शकों के बीच अपनी जगए बना चुके हैं मुझे नाज़ुद दिन के लाइनों पर भी ध्यान आकरसित करना चाहिए वो लोगों में उत्साह और उमक भर देते हैं 200 रूप से फश्ट हाप में एक्शन स्युकेंस बेहत दमदार है रैस में सांदार परदर्शन लगातार उलेखनी है सहरुद बढ़िया कलाकार के साथ 700 इस्टीलर भी है फिल्म में उनका गिरे किल्दार उनके करियर के प्रारब में उनकी प्रुषकार योग्य परफार्मेंस की याद दिलाता है नौजद दिन ने अपने सह कलाकार की प्रतिभा से मैच करते हुए अपनी सांदार परफार्मेंस देते हैं दोनों सहरु खान और नाजिद्दिन सिद्धी का परदर्सन आपको फिल्म की कहानी के साथ साथ किलदारों में डूबा देता है। माहिरा खान बहुत खूपसूरल लगती हैं और पूरे आतम विश्वास के साथ अपने किलदार को निभाती हैं। मुहम्मद जी सान अयूब क एक ठोस भूमका में पूरी त्रिस्ट डूब जाते हैं और एक बड़ा प्रभाव छोड़ते हैं। अतुल कुल करड़ी अपनी मौजूद्गी एक प्रत्वंद परदर्सन के साथ महसूस कराते हैं। सीबा चड़ा एक संचिप्ट भूमका में ज़स्ती हैं। नरेंदर ज इस पक्के तोर पर एक हिट फिल्म है। इसमें कोई सक नहीं है कि सहरु खान एक संसिनल अभिनेता हैं जो प्यार, मुनुहार और इस्टार्डम सहरु को उनकी प्रारंबिक फिल्मों में प्राब्द हुआ। वही सब कुछ एक बार फिर रैस में ही देखने को मिलेगा। इ फिल्म रैस 1980 के दसक में गुजरात आधारित एक एक संथिलर फिल्म है। या ऐसे तसकर की कहानी है जिसके धंदे को एक सक्त पलिस सदकारी ने चौपट कर दिया। आदेता है। चस्मा पहिनने के बाद रैस आलम हर किसी को वार्निंग देता है बैटरी नहीं बोलने का। सराब तसकरी के लिए पड़े छापे में उसकी अम्मी उससे बचाने जाती है। और बोलती है कि कोई धंदा छोटा या बड़ा नहीं होता। और धंदे से बड़ा क कि डेरिंग को सब जानते हैं। जैसे जैसे समय बीदता है रैस अपना खुद का बिजनस शुरू करना चाता है। साधिक रैस का बेस्ट फ्रेंड है। रैस अपने इंपायर का बॉस बन जाता है। पुलिस नेता हर किसी से उसकी साट गाठ है और उसका काम होता रहता है। लेकिन वो साथ ही साथ देशी रॉबिन हुड भी है। चाहे उसके पडोसी हो महले वाले या कोई और वो कभी मदद करने से हिचके चाता नहीं है। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब उसकी मुलाकात इस्पेक्टर जदी मजुमदार से होती है। जिसका ट्रंसपर रै दूर जाने को नहीं देता पास रह नहीं सकता और दूर जाने नहीं देता पास रह नहीं सकता और साला दूर जाने नहीं देता इसके बाद फिल्म चुहे बिल्ली का खेल सुरू होता है। भी अपना काम इमानदारी से करता है खोबसूरत हिरोएन है और हीरो की परचाई बनकर रहती है एक वाफादार दोस्त है जो हीरो के लिए अपनी जान देने के लिए भी तयार है साथ ही कुछ बुरे लोग सताई जनता, बेबस मा और खोब सारा एक्सन इसके अलावा हिलन की तरच पर सनी लेउनी का एक आइटम सांग भी है जो खून खराबे के भी सुकून देता है कहानी एट्टी के दसक के गुजरात पर बेश्ट है जहां रईस अपनी अम्मी के साथ रहता है घर की माली हालत खराब होने की वज़े से स्कूल के टाइम से ही रईस का दिमाग धंदे की तरफ आकरसित होने लगता है और वो स्कूल के बैग में सराब रखकर सप्लाई करने लगता है लेकिन बड़े होने के बाद रईस अपना खुद का धंदा सुरू करता है अपने दिमाग और डेरिंग की वज़े से उचल्द ही अवे सराब का बड़ा बिजनसमैन बन जाता है लेकिन इसी बीच ACP मजूमदार यानि नाजुदिन सिद्ध की उसके पीछे पड़ जाता है जो काफी कड़क पुलिस वाला है लेकिन रेश का धंदा रोक पाने की हजार कोसिज करने के बावजूद भी मजूमदार उसे पकर नहीं पाता इस दोरान कहानी में कई उतार चड़ावाते हैं जिन में चुनाओं दंगे बंबलास जैसी कई घटनाएं दिखाई जाती है फिल्म की एंडिंग भी काफी दिल्चस्प है केयू मोहनन की सिनोमेटोग्राफिक कमाल की है बैगराउंड बहुत ही अच्छा बनाया गया है जिसकी वज़े से एट्टी के देसक का माहल पूरी फिल्म के दोरान बना रहता है फिल्म के सबसे बड़ी खासियत है इसके डालाक्स जो आडियन्स को तालिया बजाने पर मजबूर कर देते हैं फिल्म का फ़र्ष्ट हाप अच्छा है लेकिन इंटरॉल के बाद फिल्म की रबतार सुस्त हो जाती है जिसे ठीक किया जा सकता था साथ ही फिल्म के एक दो गाने भी इसकी रबतार पर अस्त डालते हैं सिर्फ सनी लेउनी पर फिल्माया गया आटम सांग ही कहानी के साथ फिर बढ़ता है फिल्म के सिकंड हाप को और इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता था रईस पूरी तरह से सहरु खान की फिल्म है उनका काम सांदार है नौजु दिन सिद्गी की एक्टिंग भी बेहतरीन है फिल्म में जब भी दोनों साथ नजराते हैं एडवेंचर बढ़ जाता है जहां एक तरब नौजु दिन की लिखकर लेने की स्टाइल है वहीं दुसरी तरब सहरु खान की डालाग बोलने का अंदास कमाल का है मुहमद जी सान, अयूब, अदुल कुलकर्डरी और बाकी एक्टर्स का काम भी अच्छा है पाकिस्तानी एक्टर्स महिरा खान के लिए करने को ज़्यादा कुछ नहीं था एक दुगाने और चुनिंदा रोमांटिक सीन में भी वो अपना असर छोड़ नहीं पाती सेकंड हाप में उनका रोल थोड़ा उभर कर आता है लेकिन वो भी कुछ देर के लिए फिल्म का बैगरांड स्कोर अच्छा है लेकिन सांग में सिर्फ लैला में लैला ही कहानी के साथ फिट बैठता है यू तो फिल्म को लेकर रक सुरू से कोई ना कोई बिवाद रहा है लेकिन फिल्म में कुछ ऐसे सीन्स हैं जिन पर बिवाद हो सकता था पिर चाहे हो बोचल खाने में जानोरों को काटने का सीन हो या फिर गांधी की मूरती से चस्मा उतारने का सीन कुल मिलाकर ये फिल्म एक नए पैकट में पुराने माल की तरह है और अगर आप सहरुखान और नाजी दिन सिद्गी के फैन हैं तो आप एक बारे फिल्म जरूर देखे लंबे अरसे से रिलीज को तरस रही सहरुखान की फिल्म रई सतर और एसी के दसक की टिपकल मसाला फिल्मों की याद दिलाती है इस फिल्म का हीरो गेर कानूनी काम तो करता है लेकिन वो गरीबों का मसीह भी है इस हीरो के साथ है एक खुबसूरत हिरोईन जो हीरो की परचाई की तरह है हीरो का एक जिगरित दोस्त जो इसके लिए अपनी चान भी दे सकता है फिर एक इमानदार पुलिस ओपसर जो अपने काम को पूरी इमानदारी से पूरा करता है इन सबसे वेबस मा, अत्यचार की मारी जंता, कुछ बुरे लोग और खुब सारा एक्सन इतने मसाले के बाद एक जबदस्त आइटम नमबर जो हैलन की याद दिलाता और खून खराबे के बीच जिराहत देता है फिल्म की कहानी अस्ची के दसक के गुजरात पर अधारित है जहां रईस अपनी अम्मी के साथ रहता है गर की माली हालत बहुत खराब रहती है जिससे रईस का दिमाग सुरू सही दंदे की तरफ रहता है रईस बजबन से ही स्कूल बैक मेर सराब रखकर सपलाई करने लगता है लेकिन बड़े होने के बाद और खुद का धंदा सुरू करता है अपने दिमाग और निड़ता से अवेद सराब कारोबारी में बड़ा नाम बन जाता है सब कुछ ठीक चल रहा होता है तभी एक केसीपी मजूमदार रईस के पीछे पढ़ जाता है मजूमदार एक कड़क पुलिस वापसर है जो सराब के अवेद कारोबार को रोकने की कई कोश्टे करता है तमाम कोश्टों के बावजूद भी रईस उसकी पकर से आजाद ही रहता है कई उतार चड़ाओं से गुजरते हुए इस कहानी का अंत काफी दिल्चस्प होता है फिल्म का निर्देशन उंदा है फर्ष टाप काफी कसा हुआ है लेकिन सिकंड हाप में फिल्म आपको अजीब से रॉबिन हुड जोन में लेकर जाती है यहां अचानक से एंटी हिरो के ख्याल बदलने लगते हैं और वो मसीहा बनने लगता है सरपट भागती फिल्म हिशकोले लेने लगती है खैरियत बात करें सिनुमेटो गराफी की तो के यू मोहनन का काम कमाल का रहा है फिल्म आपको असी के दसक में ही लेकर जाती है वही इस फिल्म के वन लाइनर भी जबरदस्त है वन लाइनर पर फिल्मकोदर्शको की खुब तालिया भी मिलती है जब सनी लिउनी अपने आइटम नंबर लैला में लैला लेकर आती है तो दर्सक जोम उड़ते हैं वही कुछ गाने फिल्म की रब्तार पेजा ही सुष्ट कर देते हैं फिल्म रईस को पूरी तरे सेरुखान की फिल्म कहने में दो राएं नहीं है उनका परदर्सन भी बहतरीन है गुसे और फूर्ती से भरे सेरुख इस बार अपनी बाहें फैलाते नहीं बलकि दूसरों को तोड़ते नजर आ रहे हैं वही नवाजुद्दीन नहीं सांधाल अधाकारी की है फिल्म में जब जब दोनों कलाकार एक फ्रेम में नजर आये रोमान चरम पर पहुंचा मुहमद जीसान अयूब अतल कुलकर्डी के साथ बाकि कलाकारों ने भी अच्छा काम किया है हाला कि पाकिस्तानी अदाकारा माहिरा महच एक सो पीस ही लगी है फिल्म का बैक ग्राउंड स्कोर बढ़िया है लेकिन बाकि गानों में सिर्फ लैला में लैला ही कहानी के हिसाब से अच्छा लग रहा है जैसे ही रईस फिल्म खतम होती है मन में सवाल आता है कि इस फिल्म की जरूरत क्या है क्यों बनाई गई है निर्माता निर्देशक सितारे आखिर कहना क्या चाहते हैं पुलिस वालों को छकाते हुए फिल्म में छाय रहने वाले हीरो की मौत अंत में पुलिस वाले की गोली से होती है। रैस की कहानी इससे ज्यादा नहीं है। नया क्या है। ना बनिय का दिमाग दिखता है और ना मिया भाही की डेरिंग। शरुख खान चले हुए कार्तोस नजराते हैं और राहुल ढुलकिया अध्यर सितारे के मद में बहेकी निशांची। कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। इसलिए धंद से फिल्म के लिए तारीफे और आवार्ड खरीद दे जा सकते हैं। हिट का तिलस्मा रचा जा सकता है। रैश को कालपनिक कहानी मानना आधा सच है। या गुजरात में अवेश राब का कारोबार करने वाले कुख्यात अपराधी अब्दुल लतीब का फिल्मी संस्क्रण है। जिस पर गलेमर का वर्क चड़ा है। लतीब पर 1982-90 के दसक में गांधी की धरती पर अवेश राब के धंदे, हत्या, अपहरर तसकरी के दर्जनों मामले समेथ आतंकवादी तथा, बिगिटन कारी की रियकलाब अधनियम यानि डाटर तक लगा था। मुंबई बंधमाकों में उसका नाम सीधे नहीं आया, मगर वह आतंकी दाउद इबराहिम से कनेक्ट और कराची में उसका मेहमान था। लतीब पुलिस की गिरिप्त से फ्रार होने की कोशिस करते हुए मारा गया। रईस की कहानी में लतीप और उससे जुड़े अपराधिक राजनितिक सुत्रों के ताने बाने हैं। ना रोमांस करते हुए पुलिस बने नवाजुतिन सिद्गी पूरी फिल्म में उन पर हावी हैं। नवाज फिल्म को ना समालते तो या भरभरा कर की रही पड़ती। माहिरा खान सुंदर हैं परन्तुन की भूम का बेहत कमजूर है। गीश संगीत और सत है। बैगराउंड मुजिक जरू 1980 की देसक की यादे ताजा करता है। सनी लियोनी का आइटम डांस लैला जिस मोड़ पर आता है। वहां रैस की प्रिस्तितिया इतनी तनाव भरी हैं कि यह असर नहीं छोड़ पाता। अगर आप इतने रैस हैं कि ऐसी बासी निरुथक फिल्ब पर नोट उड़ा सकते हैं तो इससे देखें। उस साल दो बड़ी फिल्में रिलीज हुई थी शहरुक खान की रैस और रितिक रोशन की काविल। एक ही दिन दो बड़ी फिल्में रिलीज होने से दोनों अभी निता परहसान थे कि कहीं एक फिल्म की वज़े से दूसरे के कारोबार को नुक्सान न पहुचे। ऐसे में सारा दौरंदार फिल्म की कहानी और उसके कंटेंट पर था। साल की सुरुआत में बाली बुड के दो दिकजों की फिल्म एक ही दिन रिलीज होने से दर्सकों के सामने बड़ी उलजन थी। रैस फिल्म की कहानी सबसे बड़ी खासियत है कि यह सहरुखान की पहली पूरी एक्षन फिल्म है। सहरुखान के अभने की तारीफ करनी पड़ेगी। गैंगेश्टर की भूमका को उन्होंने इतनी बाखुबी से निभाया है। अभनी का मामले में नाचिदुन सिद्धी भी इस फिल्म में बराबर खड़े दिखते हैं। फिल्म में एक्षन भरपोर है कई जगों पर फिल्म काफी रियलिस्टिक लगती है। फिल्म में ऐस्टी के दसक के गुजराद का सांधार खाका कीचा गया है। फिल्म के निर्देशक राहुल ढलकिया का निर्देशन अच्छा है। और फिल्म का स्क्रिन प्ले काफी कसा हुआ है। जैसा कि हेर फिल्म में होता है कुछ अच्छे पॉइंट्स के साथ कुछ कमजोर पॉइंट्स भी होते हैं जो इस प्रकार है। फिल्म की कहानी में कुछ भी नया नहीं लगता है। इस तरह की गंगेश्टर फिल्में पहले भी कई बार बन चुकी हैं इस फिल्म में आपको अमिताब की अगनी पत, आजे देवगन की वन्स अपाने टाइम इन मंबई जैसी फिल्मों की जलक नजर आती है, लगता है कि उन्हीं को मिला जुला कर एक फिल्म बना दी गई है पौने तीन घंटे लंबी फिल्म बोजिल लगती है, आइटम सांग और रोमांटिक गाने ठूसे हुए लगते है फिल्म का क्लाइमेक्स आपको चौका सकता है, सहरु के फैंस को हो सकता है, क्लाइमेक्स हजम ना हो बॉलिवूर्ड के किंग सहरु खान के अभिने से सजी फिल्म रईस 25 जनूरी को सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी थी दर्सक लंबे वक्त से फिल्म के परदरसन का इंतजार कर रहे थे इसके ट्रेलर और गानों को काफी पसंद किया गया था सहरु खान ने इसके प्रमोसन में भी कोई कमी नहीं छोड़ी थी चाहे सल्मान खान सोब इकबास में जाना हो या मुंबई से दिल्ली तक ट्रेन में सफर करना हो किन खान अपनी इस फिल्म के परचार में जुटे हुए थे हाला कि फैयन्स के लिए सहरु खान की फिल्म का रिलीज होना अपने आप में एक बड़ी बात थी या कहानी गुजरात में रहने वाले एक छोटे बच्चे रईस आलम की है जो गरीबी के कारण सराब तसक्री के धंदे में पढ़ जाता है उसका सपना है कि एक दिन वो बहुत बड़ा बिजनिसमैन बनेगा पढ़ाई के साथ साथ वा सराब बिशने का भी काम करता है उसकी माने हमेशा उसे सिखाया है कि कोई दंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता बस मा की इस बात को ध्यान में रखकर सराब के त्सकरी करते हुए वहाँ बच्चा एक बड़ा हो जाता है देखते ही देखते वहाँ गुजरात का एक बड़ा सराब माफिया बन जाता है रईस का बेस्ट फ्रेंड सादिक जो हमेशा उसके साथ रहता है इसके बाद फिल्म में एंटरी होती है इस्पेक्टर जैदी मजुमदार की जिसका एक ही मकसद है रईस के धंदे को रोकना फिल्म के सवाद काफी बेहतरीन है फिल्म में सहरु खान एक अलग ही अंदाज में नजर आये थे वह बहतरीन डायलाग बाजी करते हुए भी दिखाए दे रहे थे एक बार फिर वह इस फिल्म में दर्सकों का दिल यतने में कामयाब हुए थे वही दूसरी तरब नाजुदिन सिद्धी ने भी पुलिस अधिकारी के किलदार को बाख़ू भी पर उतारा था अब इने से लेकर उन्होंने समादो को सांदार ढंक से परदे पर पेस किया था पाकिस्तानी अध्यकारा महिरा खान की बात करे तो बहत खुबसूरत नजर आ रही थी लेकिन वह कुछ ही सेन में नजर आई हैं बहमद जिसान आयोब राज़णा और तनू बेट समनू रिटरंस के बाद एक बार फिर इस फिलम में जबरदस्त रोल में दिखे थे राहुल डुलकिया ने रईस को 90 के दसक कर दिखाने की पूरी मिनत की है इस फिलम को देखते हुए कई जगहों पर आपको पराने दोर की फिलमें याद आ जाएंगी जिसमें हर कोई हीरो के सामने आकर कमजोर हो जाता है वही हीरो का अपनी मा की और बेंतिहा प्यार दिखाय गया है फिलम में सहरुख खान का होना उनके फैंस के लिए देखना यही सबसे बड़ा कारण साबित होता है वही समें आपको बहतरीन डालॉग बाची एक्षान रोमान्स और ट्रामा एक साथ देखने को मिलेंगे फिलम के गाने पहले ही हीट हो चके थे सनी लेवनी का लैला अंदाज आपको दिवाना बना देगा मूवी की कहानी को लेकर कैस लगाय जा रहे थे कि यह मूवी असी और नबे के दसक में गुजरात के अवे सराब का दंदा करने वाले गैंगेश्टर अब्दुललतीब पराधारी थे लतीब का गुजरात में अवे सराब का बड़ा समराज था अब्दुललतीब एहमदाबाद की गरीब बस्ती में पला बढ़ा था उसे जल्दी समझ आ गया था कि बिना पैसे और पावर से अच्छी जिन्दगी को नहीं जिया जा सकता लतीब के पिता तंबा को बेशते थे उसने अपने घरवालों की मदद के लिए छोटी ही उमर में जुआ घरों में काम करना शुरू कर दिया लतीब के साथ भाई बहन थे अब्दुललतीब अपराध जगत में पहली बार उस वक्त रूबरू हुए जब उसकी मुलाकात मनजूर अली से हुई मनजूर अली एक जुआ घर चलाता था मनजूर ने जब लतीब के एक अवेशराब के धंदे वाली चिगए पर काम करते देखा तो उसे अपने बिजनेस की बागडोर संभाला लतीब जल्द ही अवेशराब के धंदे में नियम सीखता गया और उसने कुछ ही सालों में अपनी ही एक गैंग खड़ी कर ली अवेशराब के धंदे के लिए डिस्ट्रीब्यूटर्स, रिलेटर्स, रिटेलर्स, सप्लायर्स, एकसाइज, बिभाग और प्लिस से संपर्क बना लिए इसके बाद उसका धंदा चल निकला इसी तरह उसके राजनीती में भी अच्छे संपर्क बन गए इसके साथ ही उसने राज में अवेशराब के धंदे का एक बड़ा समराज खड़ा कर दिया इस दोरान लतीब एक राजनीतिक पार्टी के मुख निसान बन गए लतीब पूरे गुजरात में एक आधिकार चाहते थे इसलिए उसने अपने प्रतिदंती गुटो को खतम कर दिया ऐसे में यह एक राजनीतिक मुद्दा बन गया 1990 में भाजपा ने इसका फाइदा विधानसभा चुनाव में उठाने की कोसिस की लेकिन लतीब जनता दलके नेतरत के नजदीक थे जनता पार्टी भाजपा की सहोगी पार्टी थी ऐसे में यह सुल्जा लिया गया हाला कि जब 1995 में भाजपा ने अकेले लड़ने का फैसला किया तो लतीब को फिर टार्गेट बनाया गया इसमें पार्टी को इसका अच्छा फाइदा भी हुआ अंडर्वर्ट दान दाओद इबराहिम से नजदीकियों की वज़े से उसके अवेश राप के कारोबार में गराउट आई थी उस पर 1992 के मुंबई बलास्ट में हत्यार सप्लाई करने का भी सक था हाला कि उसका नाम दंगे के 198 आरोपियों में भी सामिल नहीं किया गया उसने एक बार पुष्टाश के दोरान या भी सुकार किया कि जब वह 15 महीने कराजी में रहा तो नियमित दाओद इबराहिम से मिलता था हाला कि उसकी मलाकात बिजनेश के सिलसले में होती थी गुजराद में जब लतीब का अवेस राप का करोबार चलता था तो उस पर 97 केस दर्च थे जिसमें 15 केस हत्या के सामिल थे उसे 10 अक्टूबर 1995 को ATS ने दिल्ली के जामा मजजिस से गरिपतार किया था ATS ने उसे दो महिने तक धोड़ा था इसके बाद वह ATS के हत्ये चड़ा दो साल बाद अब्दूल लतीब को उस वक्त इंकाउंटर में मार गिरा गया जब वह बचकर भागने की कोशिस कर रहा था उसकी गरिपतारी और इंकाउंटर भासपा के पच्छ में हुई थी सहरुख खान की मूवी रैस के निर्मातावा का कहना है कि अब्दूल लतीब की कहानी से कुछ पहलू जरू लिए गया है लेकिन मूवी की कहानी का उनसे कोई लेना देना नहीं है रैस बॉक्स अफिस पर वो सफलता नहीं पराप्त कर सकी थी जिसकी इसकी उम्मीद की जा रही थी फिल्म बहतरीन थी कमी थी तो सिर्फ सॉलिट एक्शन की ये दूआ भी अस्तर का होता तो निश्ची रूप से फिल्म ने की या तो पुषपा दराइज की कहानी है एक दलित बेक्त की लगता से धन की कहानी जो खुद को अवेद व्यापार बेऊसाय में पाता है अपने भरोसे मंद दोस्त के साथ और कानून के साथ संगर्श करता है क्या हम अलू अर्जुन की पुषपा दराइज या सहरुखान की रईस के बारे में बात कर रहे हैं सुपर हिट फिल्म सहरुखान के सभी परसंसकों के लिए एक टिर थी पच्पाती लगाने के जोखिम पर वा कभी इतने अच्छे नहीं दिखे फिल्म बॉक्स आफिस पर रितिक रोसन की काबिल के साथ और बॉक्स आफिस रुपोर्ट से पता चलता है कि इस काबिल से कम कमाई की रईस आज भी एक परसंसक पसंदीदा है रईस के बाद हमने सहरुखान को जब हैरी मेड सोजल और जीरो में देखा कि खान के परसंसक उस फिल्म को भोल नहीं पाएंगे इसलिए हम सहरु खान की अगली पठान के प्रत्यासा में रईस को फिर से देख रहे हैं अब हमारी तरह सहरु खान के कई अन्य परसंसक भी फिल्म को फिर से देख रहे हैं और क्या लगता है उन्हें भी हमारी तरह राइस और नई राष्टी संसनी अलू अर जिनकी पुषपा दराइस के बीच एक अनोखी समानता दिखाई दे रही है अब राइक टूरिच एक पसंदीदा सिनेमाई ट्रॉप है इस अवसर पर उभरे दिलितना एक गरीबी और अनिचनोतियों से लगते हुए जो उनके रास्ते में आ सकते हैं और रंत में विजई होकर उभरना कुछ ऐसा है जिससे हम सिनेमाई परदे पर देखना पसंद करते हैं बेसक राइस और पुषपा दोनों हमें वह देते हैं कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है हम देखते हैं कि पुषपा राज और राइस आलम दोनों अपने जिवन को बेहतर बनाने के लिए स्मार्ट और कड़ी मेहनत करते हैं उनकी चितर बुद्धी ही उनका एक मातर हंतियार है और फैसा कमाना ही उनका एक मातर उद्दे से है आखिरकार हम देखते हैं कि दोनों अपने अपने शिटिकेट के नियता बनते हुए अपने खेल के सीर्ज पर पहुंजाते हैं दोनों आवेद ब्याबार में सामिल हैं जो उन्हें नायक बिरोधी चाया भी देता है और यह कुछ ऐसा है जिसे हम हमेशा प्यार करते हैं खास कर जब सहरु खान की बात आती है सहरु खान की फिल्म रईस अब्दुल लतीब की जिंदगी पर आधारित बताई जा रही है आईए जानते हैं अब्दुल लतीब के बारे में कुछ बाते जो सायत आपको नहीं पता होंगी 1951 में जन्मे अब्दुल लतीब ने सुरुवाती दोर में गुजरात के हम्दाबाद में एक जुए और सराब के ठेके पर 30 रुपे महिने की नौकरी से की थी उसमें गुजरात में सराब बंदी लागू थी इसी के चलते लतीब को तसकरी के धंदे में पैसा दिखने लगा और वो इस कारोबार में घुज गया एक पुलिस आपसर ने बताया कि उन दिनों लतीब पागलो की तरह पैसे चाप रहा था वो अस्थानी पुलिस वालों को हापता और महिगे गिप्ट देता था कांस्टेबल से इंस्पेक्टर तक उसमें गिप्ट लेने वालों में थे पुलिस वालों को सबक सिखाने के लिए लतीब ने निताओ से संपर्क बढ़ाना शुरू कर दिया उसने राजनितिक दलों को चंदा देने शुरू कर दिया 1980 के देशक में एहमदाबाद में कई बार दंगे हुए लतीब ने उस समय दंगा पेड़तों की बड़ी मदद की गरीबों और पेड़तों की मदद करके लतीब ने एहमदाबाद में राविन हुट जैसे छबी पना ली सराम माफिया और गेंगस्टर अब्दुल लतीब ने 1986-87 में एहमदाबाद नगरपाल का चुनाओ में पांच सीटों पर एक साथ जीत हांसिल की थी गुजरात में हुई कई हत्याओं में लतीब का नाम सामने आया जिसके बाद लतीब 1992 में दुबई के रास्ते पाकिस्तान भाग गया था 1995 में गुजरात एंटी टेरिरिज्म इसकुएट ने लतीब को पुरानी दिल्ली के एक PCO बोस से ग्रिपतार किया लतीब करीब दो साल तक साबर मती जेल में रहा पुलिस के अनुसार नौमबर 1997 में लतीब ने भागने की कोशिस की और पुलिस मुढवेड में मारा गया सहरुخान एक बाचीत में अपनी फिल्म अपने किल्दार और नोट बंदी के बारे में बद करते हुए सहरुखान। दाड़ी के साथ इम्तियाज की फिल्म में नजर आऊंगा सहरु खान रईस में अपने नगेटिव रोल को ही अपनी ही फिल्म डान के किरदार से तुलना करते हुए बताते हैं दोनों ही नगेटिव किरदारों में फर्क है डान जो भी करता है सब स्टाइलिस सेक्सी और कूल और आप उसके लिए यही सोचेंगे कि डान को कभी मारा ना जाए रईस का किरदार अपनी गल्तियों की जिम्मेदारी लेना जानता है और गल्ती करने की इसकी कोई लिमिट नहीं है वो अपने धंदे से बड़ा किसी मजहब को नहीं मानता खबरे थी कि रईस का किरदार गुजरात के गैंगेश्टर और सराब माफिया अब्दल लतिव की जिंदगी पर आधारित है सेरु कहते हैं ये बात बिल्कुल गलत है रईस की कहानी बिल्कुल काल्पनिक कहानी है जो 90 के दसक पर बेश्ट है मुझे लगता है कनफ्यूजन इसलिए है क्योंकि हमारे लेकर निल्देसक और फिल्म की प्रस्ट भूम गुजरात की है हमें इसके लिए एक नोटिस भी आया था लेकिन इसमें कोई भी सचाई नहीं है ये फिल्म किसी भी जिंडाया मरश्ट के इनसान की कहानी नहीं है मैंने इसके उपर बनी एक गुजराती फिल्म देखी है हम वही फिल्म फिर से क्यो बनाएंगे रेश में सन्नी लिएनी पर सुपर हिट गाना लैला में लैला फिल्म आया है इस पर सहरू कहते हैं कि सनी का गाना कोई आइटम नंबर नहीं है जब फिल्म देखे गए तो पता चलेगा कि सनी का पार्ट फिल्म के लिए कितना जरूरी है फिल्म 90 के दसक की है तो हमने सुचा कि उस समय अगर कोई बार में जाता था तो काउन सा गाना बसता रहा होगा हमें लगा कि उस समय का सबसे हिट गाना तो यही था बस हमने इस गाने के अधिकार ले लिए वही नोटबंदी पर सहरू कहते हैं अब तो आमिर खान की फिल्म दंगल ने अपने बिजनेस से साबित कर दिया है कि नोटबंदी का कोई असर मनोरंजन में नहीं हो रहा है मेरी फिल्म डियर जिंदिगी भी आई थी और हमने जितना सोचा था उतना बिजनेस फिल्म ने किया नोटबंदी से आने वाला समय ब्रस्टाचार और काले दन्स से मुगत होगा तो थोड़ी बहुत परिशानी हो रही है तीन दसक परानी कहानी देखने के बाद आपके पास कहने सुनने को कुछ नहीं बचता सतर के दसक की कहानी लेकर आई फिल्म रईस एक गुजराती स्मगलर के इर्द गिर्द घुमती है रईस भाई जिन्हें पूरा गुजरात राविन होड़ बानता है लेकिन पुलिस की नजर में रईस एक अपरादी है पूरी फिल्म में आपको बस चोर पुलिस का खेल दिखाए देगा और अन्त वही पुरानी जमाने के इस्टाइल में हुआ रईस के इस्टेंट देखकर आपको इंडियाज गौट टैलेंट के पृतिभागी याद आएंगे जो अपने मूव से दर्शकु से ताली बजवाते हैं एक्टिंग की बात करिते सहरुक ने अपने स्टैल से अलग हटकर वास्तों के संजिदत की नकल उतारी है बस फर्क इतना है कि वास्तों में संजिदत पच्चास तोला की चैन पहनते थे जबकि रेश गोल्ड का चिसमा लगाते हैं अब समझने याथा है पहले से तैथा की शूटिंग के दोरान सहरुक खान के अंदर कुछ ज़्यादा ही समा गये और यहाँ सब देखकर रोमांज कम हसी ज़्यादा आती है नौाजुदिन के बात करें तो उन्होंने अच्छी एक्टिंग की है सही बात कहें तो नौाज के दम पर फिल्म में कुछ चान आती है माहिरा को बस जगए भरने के लिए रखा गया है उनकी ज़्यादा जरूरत नहीं थी फिल्म देखने क्यों गए इसकी कोई ठोस होजे नहीं मिलती फिल्म में ना तो कोई मोटिव है और ना ही कोई मोटिवेशनल वह मनोरंजन के बात करें तो यहाँ कहानी निम्न दरजे की है और रही बात गानों की तोया बेवजे और बेवक्त दिखाई पड़ते हैं सही माइनों में देखा जाये तो गानों को वहाँ रखना चाहिए जहां फिल्म की कहानी नीची गिर्ती दिखती है फिल्म के अंत में जो मैसे जाता है वह भी बेतुका लगता है आप सोसल वर्क करते हैं तो अपराद करना जायज है यह बास समझ नहीं आती इदर दर्सक सहरुख खान की फिल्म रईस का बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे उधर खबर आ रही थी कि रईस अब मुस्किल में फश सकती है यह फिल्म गुजरात के जैंगेश्टर है अब्दुल लतीब के जीवन पर आधारित बताई जा रही थी लतीब के बेटे एहमदाबाद की एक कोट में पिटीशन फाइल की थी जिसमें पिता का नाम खराब करने का आरोप लगाते हुए 101 करोड रुपे की मानहानी का दावा भी ठोका था मुस्ताग ने सहरु खान पर इस फिल्म के जरिये अपने पिता का नाम खराब करने का आरोप लगाया था साथी फिल्म की रिलीज और परमोशनल माटेरियल के जारी होने पर भी रोग की मांग की थी उनका दावा था कि फिल्म के दूसरे हिस्से में लतीब को गलित तरीके से पेस किया गया है मुस्ताग का कहना था कि लतीब को गुजरे कई साल हो चुके हैं आज उनका परिवार एक अच्छी और इजददार जिंदगी जी रहा है ऐसे में एक बार फिर जब उन लोगों का नाम लतीब के नाम के साथ जोड़ा जा रहा था तो उससे उनकी परेशानिया और बढ़ रही थी मुस्ताग का कहना था कि फिल्म की स्क्रिप्ट लिखे जाते वक्त कुछ लोग उनकी फैमली से मिलने आये थे प्रोडूसर इस बात का परचार भी कर रहे थे कि फिल्म लतीब की जिंदगी पर आधारित है अगर इस सच है तो इस फिल्म की कहानी का अंदाचा लतीब को जानकर ही लगाया जा सकता है आये जानते हैं कौन था डाउन लतीब अहमदाबाद के दरियापुर इलाके में रहने वाले अब्दुल्लतीब कालूपुर और ब्रीज के पास देशी सराफ बेचनी की शुरुआत कर क्राइम के दुनिया में कदम रखा था दीरे दीरे उसने अंग्रेजी सराफ बेचनी भी सुरू कर दी इससे अच्छी कमाई कर लेने के बार नतीब ने सहर के कोक इलाके में रहने वाले बदमासों को अपनी गैंग में सामिल कर लिया लतीब ने हतियार सपलाई करने वाले सरीव खान से हाथ मिलाया और सराफ के साथ साथ हतियारों का भी तसक्री करने लगा कुछी सालों में लतीब गैंगश्टर बन चुका था लेकिन किसी भी गैंगवार में वह खुछ सामने नहीं रहा लतीब ने चालाकी से कई छोटी मोटी गैंग में फूट डलवाई और उनके साथियों को अपनी गैंग में मिला लिया इस तरह एमदाबाद के बाद उसका दबदबा पूरे गुजरात में फैल गया लतीब ने गुजरात में अवे सराब बेशने का नेटवर्क तो इसकदर खड़ा कर लिया था कि कोई भी अवे सराब बेशने वाला बिना उसकी मरजी से सराब नहीं बेश सकता था उसे सराब लतीब से ही खरीदनी परती थी सहर के मुस्लिम इलाकों में लतीब गरीबों के लिए मसीहा माना जाने लगा था क्योंकि वह बेरोजगार यूकों को अपनी गैंक में सामिल कर लेता था उसकी वज़े से उसे पॉलिटिकल सपोर्ट भी मिलने लगा बताया जाता है कि उस वक्त अंडर वड़दान दाओद इबराहिम भी वड़ोदरा में ड्रक्स का नेटवर्क खड़ा कर चुका था एक बार दाओद और लतीब के बीच गैंगवार छिड़ गई लतीब के गुर्गों ने दाओद को घेर लिया था और दाओद को वड़ोदरा से भागना पड़ा लतीब गुजराद में 40 से भी जएदा हत्याओ का अरोपी था जबकि उतने ही किडनेपिंग केस भी उस पर थे अब्दुल लतीब को 1995 में दिल्ली से गिरिपतार किया गया था जिसके बाद उसे साबर मती जेल अहमदाबाद में रखा गया पर जेल में भी लतीब का कारोबार चलता रहा गुजराद के पहले और आकरी अंडर वाड़दान अब्दुल लतीब से की ताकत का अंदाज़ा इसी बाद से लगाया जा सकता है कि 1986 के अहमदाबाद महानगरपाल का चुनाव में लतीब एक साथ पांच सीटो पर भारी बहुमद से जीता था और वो भी साबर मती सेंटरल जेल में बैठे बैठे नॉमबर 1997 में अब्दुल लतीब को गुजरात पुलिस ने एक एंकाउंटर में मार गिराया उस वक्त वा भागने की फिराक में था लतीब के खतम होने के साथ ही गुजरात में उसका पूरा नेटवर्क भे खतम हो गया अब लतीब की जिंदगी के इन पहलों को देखकर क्या कहे क्या ये फिल्म रैस की कहानी है हाला कि फिल्म निर्देसक राहूल डुला किया इस बास साफ हिंकार करते रहे हैं कि ये फिल्म लतीब की जिंदगी पर आधारित है फिल्म रैस एक आदमी जिसका नाम रैस आलम था की जिंदिगी पर से प्रिरित होकर बनाई गई है फिल्म असी और नबे के दसक के गुजरात पर बनी है यह रैस के रिष्टों और तेजी से आगे बढ़ने की कहानी है जिसमें वह खाली हाथ आने के बाद एक बड़ा समराज खड़ा कर लेता है उसका आउहदा पूरे राज में सबसे अधिक ताकतवर आदमी का हो जाता है गैंगेश्टर से कुछ कम रैस एक मैनेजर की तरह काम करता है वह लोगों में अपनी पॉर्ट बना लेता है और उसका भरोसा जीत लेता है उसका अपना काम करने का स्टाइल बेजोड इच्छा सकती और सोने जैसा दिल की बड़ुलत वाजनता में बेहद लोग प्रीव हो जाता है उसके किवदार की कई परते हैं उसके कई चेहरे हैं जिनके कारण लोग उससे डरते हैं प्यार करते हैं और पूझते हैं हमेशा वक्त के आगे की सोंच रखने वाला रैस अपने राष्टे की रुकाओड बनने वाली हर चीज और आदमी को पूरी त्रेसस साफ कर देता है उसके समराज की नियुत तब हिलती है जब उसके सामने किसी भी तरह के अपराद को सहन ना करने वाला पुलिस आपसर आ जाता है इस आपसर की जिंदगी का एक ही मक्सद होता है क्राइम का खातमा आगे जो होता है वह है रैस और आपसर के बीच की जंग जो फिल्म को आगे बढ़ाती है राईस अपरात पर आधारित हिंधी भासा में बनी एक भारती एक्षन थिलर फिल्म है इसका निर्देसन राहुल डोलकिया ने किया है इसका निर्मार फरहान अक्तर रितेस सिदवानी और गbourी खान ने किया है इसका निर्मार अप्रेल 2015 में शुरू हुआ इसमें सहरुख खान, माहिरा खान और नवाजुद दिन सिद्ध की मुखी किलदार में है फिल्म में अबने तरी सनी लोयन एक बिसेज गाने में सहरुख खान के साथ है फिल्म को गुजरात के अपराधी अब्दुल लतीप पर आधारित बताया जा रहा था पर फिल्म निर्माताओं ने आस्पष्ट कर दिया कि फिल्म की कहानी पूरी तरह से कालपनिक है जिसका किसी भी विवक्ति से कोई लेना देना नहीं है फिल्म 25 जनूरी 2017 को सिनेमा घरों में पर दर्शित हुई थी फिल्म 1960 के दसक के मद इसो शुरू होती है और 1991 में समाप्त होती है जैसा कि फिल्म में एक अख़बार की तारिक से रैस गुजरात के फदेपुर में रहता है एक ऐसा राज जहां सराब बंदी लागू है और बहुत कम अमर में कानूनी सराब के दंदे में सामिल हो जाता है साहिद के साथ वह एक गंगेश्टर जैराज के लिए काम करता है जो पलिस को रिस्वत देकर अवैद रुप से सराब की तसक्री करता है रैस अपनी इमा के दर्सन से जीता है वह हर बेवसाय अच्छा है और कोई भी धर्म किसी भी बेवसाय से बड़ा नहीं है क्योंकि यह किसी को नुक्सान नहीं पहुंचाता है रैस जैराज के साथ भाग लेने का फैसला करता है और खुद ही काम करना सुरू कर देता है वह मुंबई में मुसा भाई से मिलता है और उसकी मदद से वह अपना बूट लेगिंग बेवसाय सुरू करता है इसी बीचे कि मांदार पुलिस अधिकारी इंस्पेक्टर जे ए मजुमदार फतेपुर में स्थांतरित होता है और सराब डीलरों पर बड़ी कारवाई सुरू करता है फिल्म की सुटिंग अप्रेल 2015 में सुरू हुई फिल्म की सुटिंग मुंबई में की गई और शिट को एहमदाबाद की मालिन बस्तियों को चितरित करने के लिए फिर से तयार किया गया फिल्म का आखरी स्टिडूल जनुरी 2016 में गुजरात में सुट किया गया था बिलोद के बावजोत फिल्म को जनुरी और फरवरी 2016 के बीच बिना किसी बवधान के भुज में सुट किया गया प्राचिन मज्जित और मकबरे परसर सरखेश रोजा में आहमदाबाद में सुटिंग के लिए भारती पुरातत सरवेच्छट द्वारा मंजोरी जारी की गयी थी रैस के लिए संगीत राम संपत ने दिया है जावे दक्तिर ने फिल्म के गाने लिखे है फिल्म के संगीत अधिकारों का अधिगरहर जी म्यूजिक कमपनी ने किया है फिल्म का गाना लैला मैं लैला 1980 की फिल्म कुरबानी से लिया गया है और पुनर निर्मित किया गया है संपूर एलबन 24 जनवरी 2017 को रिलीज किया गया था इसमें कुल आठ गाने थे जिने गाया था पावन पांडे, अर्जीस सिंग, हर्षदीब कौर, सुखविंदर सिंग, भूमित रवेदी, कसरन सगाटिया, मीका सिंग, राम संपद, तरन्नुम मालिक, केके, रोसन राथोड, शिर्या गोसाल और सोनु निगमने रैस फिल्म की कहानी यूतो साधारड कही जा सकती है, लेकिन फिल्म को सांदार तरीके से पेज किया गया है, इस फिल्म का निदेशन राहूल डुलकिया ने किया है, पूरी फिल्म मनुरंजन एक्षन और रोमान्स के रंगों से भरी हुई है, यह फिल्म गुजरात में सराप के धन दे, हत्या, अपरहड, तसकरी के दरजनों मामले समय आतंगवादी एंटाडा तक लगा था, फिल्म की कहानी गुजरात के फटेपुर से सुरू होती है, जहां रैस का बच्पन अपनी मा की साथ गरीबी में गुजर रहा है, फिल्म रैस की कहानी 1980 के दोर में ग समराज खड़ा कर लेता है, रैस अपनी मा की बात कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता, को गांट बांद कर आगे बढ़ता है, और अवे सराप के कारोबार करने लगता है, रैस कामयाबी की सीड़िया अपने चर्टा चला जाता है, ल उसे सादी करोव अपना घर भी बजा लेता है, फिर दीरे दीरे रैस गुजरात में बड़ा नाम बन जाता है, और वहां का डान बन जाता है, रैस अपने लाके का मसीछा भी है, और फिर उसके बाद फिलम की कहानी कई जगों पर यूटरं लेती है, रैस फिलम की दो खास पाते हैं एक्टिंग के लिहाद से सहरु खान को नौाजुद्दिन सिद्की ने बराबर की टक कर दी है सहरु खान को देखकर ऐसा लगता है जैसे वा किलदार में पूरी तरह समा गये हों चाल ढाल डायलॉग डिलीवरी और हाव भाव पूरी तरह से उसी किलदार का नजर आ नहीं दी है पाकिस्तानी अदाकारा महिरा खान किया बाली बुड में पहली फिल्म है एक्टिंग के लिहाद से उनके पास जदा कुछ करने का स्कॉप नहीं बजा था पिर भी उन्होंने अदाकारी अच्छी की है महिरा के साथ सहरु खान का रोवांटिक एंगल भी जंगीद के बात करें तो उड़ी उड़ी जाए जालिमा लेला में लेला जैसे गाने पहले ही ही फिल्म के गाने भी इसका एक आहम हिस्सा हो गया है फिल्म के लंबाई थोड़ी ज्यादा लगती है जिसे एडिटिंग का थोड़ा छोटा किया जा सकता था लेकिन कुल मिला अकर आप सरुखान के फैन हैं और एक मनुरंजक फिल्म देखना चाहते हैं तो आप यह फिल्म देख सकते हैं अक्सर सोचा कि गैंगेश्टर अपरादियो और अंडर वर्ड पर बनने वाली फिल्मों में कुछ ऐसी बात तो जरूर है कि क्यों पूरी दुनिया भर के अनेक फिल्ममेकर्स इस सैली की फिल्मों से इतने आगर्शित हैं हाला कि मैं सैली की फिल्मों का जबर्दस्ट पर संसक नहीं हूँ लेकिन साथ ही मुझे या कहना होगा कि मैंने मुंबई में बनी क्राइम बेस्ट फिल्में दीवार, धर्मात्मा, परिंदा, अगनिपत, सत्या, वास्तो, गैंगेश्टर, शूट आउट एट लोखंडवा रैस के बारे में जबर्दस्ट अटकले हैं, इस फिल्म की कहानी असल जिंदगी से प्रेरित है, या असल जिंदगी के किर्दारों पर आधारित है, सच कहूं तो फिल्म में दिखाएगे किर्दारों की परमारिकता पर टिपड़ी करने के लिए अटकलों को जाचने के ते मुझे अस्युकार करना होगा कि रैस ने मुझे अपनी दुनिया में पहुंचा दिया अपराधियों के जीवन पर आधारी ज्यादातर फिल्मों की एक सुनस्चित पर कठा होती है एक आदमी का जुर्म का रास्ता अपनाना उसका एक नामी गिरामी अपराधी बन जाना अमीर और परभावसारी लोगों में उटना बैठना लेकिन आखर में कानून के हाथों सब हिसाब किताब बराबर हो जाना रैस भी ऐसी ही खाका प्लाट लाइन पेस करती है अंतर सिर्फ रितना है कि इस से लिकी कई फिल्मों की तुलना में या फिल्म दस्टिकोर में अध के आधार है या कहने के बाद मैं स्विकार करता हूं जो फिल्म को एक उचाई पर लेकर जाता है ओ है सहरुख खान और नौजुतिन सिद्ध की जिन्हों ने अपने अपने हिस्से के बेहतरिन किरदार निभाय सन 1980 की दिसकी प्रिष्ट भूम में रैस सिस्टम प्रडाली को हराने की कोशिस करता है और अपनी सर्तों पर सफल भी हो जाता है उद्धम सेलता के लिए उसका प्राकरतिक सुभाओ और अपने लच्चों को प्रात करने के दौरान कभी हार ना मानने वाले द्रड़ संकल्प ने उसे प्यार और ड्राउना दोनों बना दिया और फिर होती के दर्सकों जिनें उन किरदारों और यूग के बारे में कोई जानकारी नहीं है को सामिल करना प्रोड़क्शन के बिना किसी गलती के उस यूग को बहतरी धंक से बनाया है डुलकिया और उनके लेखक की टीम ने इस बात का पूरा ख्यार रखा कि फिल्म की लिखिस समागर जो फिल्म में हाइलाइट किये गए हैं का धन्यवाद डुलकिया वास्तों में कटर बेवसाइक फिल्म निर्माता होने के लिए नहीं जाने जाते हैं लेकिन जब आप इनके काम करने का तरीका देखते हैं तो आपको खुद बाखुदिया महसूस हो जाता है कुन का जुका पुलिस की भिड़त होती है ये एक बड़े बजट की फिल्म है और सहरुक और डुलकिया ये भली बाती जानते हैं कि दाओं बड़ा है उन्होंने वास्तुक्ता को बनाए रखा है और इस बात का ख्याल रखा है कि फिल्म की गती और उर्जा कदाचित कम नहो लेकिन सबसे मातपूड बात ये है कि उन्होंने सहरुक खान के करोडों परसंसकों को जरा भी निरास नहीं किया है एक कहानी वक्ता के रूम में वह लेप लेते हैं और लिकिस समाकरी के साथ पूरा नयाय करते हैं और साथ ही फिल्म के हर किल्दार से उनकी बेहतरिन परफॉर्मेंस को न सुकर है फिल्म फिर से अपनी रफ्तार पकड़ती है जब रईस की जिंदगी में एक नाटकी मोड लेती है जो कि फिल्म का हाई वल्टेज क्लाइमेक्स है फिल्म का साउंट्रेक अच्छा है हाला कि फिल्म के डान्स और गीत में थोड़ी और गुंजाईस हो सकती थी फिल्म के गाने लैला में लैला और जालमा गाना पहले से दर्शकों के बीच में काफी लोगप्री हो गए थे हाला कि लैला में लैला गाना के मातपूर मोड पर आता है और कहानी को आगे ले जाता है बैगराउंड इसकोर पर भहुत पादक है बिसेस रूप से सिगनेशर ट्यून जिसे कथानक में उदार्थ पूरोक इस्तमाल किया गया पिल्म की सिनमेटोग्राफिय ने स्चिल्यू लैड पर अस्थानों को बहुत ही सांदार धंग से कैप्चर किया है एडिटिंग एकदम कसा हुआ है दर्शकों को ध्यान में रकर डालाग बनाये गए जो प्यान आकरसित करना चाहिए वो लोगों में उत्साह और उमक भर देते हैं 200 रूप से फश्ट हाप में एक्शन स्युकेंस बहुत दमदार हैं रैस में सांदार परदर्शन लगातार उलेखनी हैं सहरुक बढ़िया कलाकार के साथ 700 इस्टीलर भी हैं पिल्म में उनका गिर दिन सिद्गी का परदर्शन आपको फिल्म की कहानी के साथ साथ किलदारों में डूबा देता है माहिरा खान बहुत खूबसूरल लगती हैं और पूरे आतम विश्वांस के साथ अपने किलदार को निभाती हैं मुहम्मद जी सान अयूब की एक ठोस भूमका में पूरी तर अलावत उतकर से मजूमदार परमौत पाठक और उदे तिकेकर अपने अपने भागों में परिपोड हैं सनी लियोन लैला में लैला आइटम नमबर में संसनी फैला देती हैं कुल मिलाकर रईस पक्के तोर पर एक हिट फिल्म है इसमें कोई सक नहीं है कि सेरु खान एक संस परमिल है नाजुदिन सिद्धिकी की जबर्दस परफॉर्मेंस बेर जुटाने के लिए लिखी गई है इसकी पिशे समागरी और निसंदे इसका मनोरंज क्लाइमेक्स फिल्म रईस 1980 के दसक में गुजरात आधारित एक एक संस थिलर फिल्म है या ऐसे तसकर की कहानी है जिसके धंदे को एक सक्त पलिस सदकारी ने चौपट कर दिया कलेस और रिट्स लिश अंडेटिन्मेंट दोरा निर्मित या फिल्म 25 जनूरी 2017 को सिनेमा घरों में रिलेज हुई थी कहानी गुजरात के फटेपुर की है जहां फिल्म की सुरुआत होती है एक छोटे बच्चे रईस आलम से जो गरीबी के करण सराब तसकरी में आ जाता है इसकूल में उसे ब्लेक बोर्ड पर पढ़ने में दिक्कत होती है पडोस का डाक्टर उसे चस्मा लेने की सलाह देता है चस्मा पहनने के बाद रिश आलम हर किसी को वार्निंग देता है बैटरी नहीं बोलने का सराब तसकरी के लिए पड़े छापे में उसकी अम्मी उसे बचाने जाती है और बोलती है कि कोई धंदा छोटा या बड़ा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता बस इसको रईस अपनी जिंदिगी का मोल मंतर बना लेता है इसके बाद रईस सराब के बिजनस में अपने दोस्त सादिक के साथ आ जाता है और सराब तसकर के बादसा जैराज सेट का दाया हाथ बन जाता है और बनिये का दिमाग और मिया भाई की डेरिंग को सब जानते हैं जैसे जैसे समय बीदता है रईस अपना खुद का बिजनस सुरू करना चाता है सादिक रईस का बेस्ट फ्रेंड है रईस अपने इंपायर का बॉस बन जाता है पुलिस नेता हर किसी से उसकी साथ गाठ है और उसका काम होता रहता है लेकिन वो साथ ही साथ देशी रॉबिन हुड भी है चाहे उसके पडोसी हो महले वाले या कोई और वो कभी मदद करने से हिचकिचाता नहीं है कहानी में ट्विश्ट तब आता है जब उसकी मुलाकात इस्पेक्टर जदी मजुमदार से होती है जिसका ट्रणस्पर रईस के इलाके में होता है जदी मजुमदार का एक ही रादा होता है कि रईस के बिजनस को मिट्टी में मिला देना है उसे आप कहतें सुनेंगे की रईस का और मेरा रिस्ता बड़ा अजीब है पास रह नहीं सकता और साला दूर जाने को नहीं देता पास रह नहीं सकता और साला दूर जाने नहीं देता इसके बाद फिल्म चुहे बिल्ली का खेल सुरू होता है इसके बाद फिल्म में चुहे बिल्ली का खेल सुरू होता है सहरु खान की फिल्म रई साब को सतर और असी के दसक की टिपिकल मसाला फिल्मों की याद दिलाएगी जिसका हीरो बुरा काम तो करता है लेकिन वो गरीबों का मसीहावी है एक पुलिस वाला है जो गंदी राजनिती के बीज भी अपना काम इमानदारी से करता है खोबसूरत हिरोएन है और हीरो की परचाही बन कर रहती है एक वाफादार दोस्त है जो हीरो के लिए अपनी जान देने के लिए भी तयार है साथ ही कुछ बुरे लोग, सताई जनता, बेबस मा और खोब सारा एक्सन इसके अलावा हिलन की तर्च पर सनी लेउनी का एक आइटम सांग भी है जो खून खराबे के बीश सुकून देता है कहानी एट्टी के दसक के गुजरात पर बेश्ट है जहां रईस अपनी अम्मी के साथ रहता है घर की माली हालत खराब होने की वज़े से स्कूल के टाइम से ही रईस का दिमाग धंदे की तरफ आकरसित होने लगता है और वो स्कूल के बैग में सराब रखकर सप्लाई करने लगता है लेकिन बड़े होने के बाद रईस अपना खुद का धंदा सुरू करता है अपने दिमाग और डेरिंग की वज़े से उचल्द ही अवे सराब का बड़ा बिजनसमैन बन जाता है लेकिन इसी बीच ACP मजूमदार यानि नाजुदिन सिद्ध की उसके पीछे पड़ जाता है जो काफी कड़क पुलिस वाला है लेकिन रईस का धंदा रोक पाने की हजार कोसिस करने के बावजूद भी मजूमदार उसे पकड़ नहीं पाता इस दोरान कहानी में कई उतार चड़ावाते हैं जिन में चुनाओं दंगे बंबलास्ट जैसी कई घटनाएं दिखाई जाती है फिल्म की एंडिंग भी काफी दिल्चस्व है केयू मोहनन की सिनोमेटोग्राफिक कमाल की है बैग्राउंड बहुत ही अच्छा बनाया गया है जिसकी वज़े से एट्टी के दिसक का माहुल पूरी फिल्म के दोरान बना रहता है फिल्म की सबसे बड़ी खासियत है इसके डालाक्स जो आडियन्स को तालिया बजाने पर मजबूर कर देते हैं फिल्म का फ़स्ट हाप अच्छा है लेकिन इंटरोल के बाद फिल्म की रब्तार सुष्ट हो जाती है जिसे ठीक किया जा सकता था साथी फिल्म के एक दो गाने भी इसकी रब्तार पर अस्ट डालते हैं सिर्फ सनी लेउनी पर फिल्माया गया आटम सांग ही कहानी के साथ फिर बढ़ता है फिल्म के सिकंड हाप को और इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता था रईस पूरी तरह से सहरुखान की फिल्म है उनका काम सांदार है नौाजुदिन सिद्गी की एक्टिंग भी बेहतरीन है फिल्म में जब भी दोनों साथ नजर आते हैं एडवेंचर बढ़ जाता है जहां एक तरफ नौाजुदिन की लिखकर लेने की स्टाइल है वहीं दुसरी तरफ सहरुखान की डालाग बोलने का अंदास कमाल का है मुहमद जी सान, अयूब, अदुल कुलकर्डरी और बाकी एक्टर्स का काम भी अच्छा है पाकिस्तानी एक्टर्स महिरा खान के लिए करने को ज़्यादा कुछ नहीं था एक दुगाने और चुनिंदा रोमांटिक सीन में भी वो अपना असर छोड़ नहीं पाती सेकंड हाप में उनका रोल थोड़ा उभर कर आता है लेकिन वो भी कुछ देर के लिए फिल्म का बैग्राउंड स्कोर अच्छा है लेकिन सांग में सिर्फ लैला में लैला ही कहानी के साथ फिट बैठता है यू तो फिल्म को लेकर रक सुरू से कोई ना कोई बिवाद रहा है लेकिन फिल्म में कुछ ऐसे सीन्स हैं जिन पर बिवाद हो सकता था फिर चाहे हो बोचल खाने में जानोरों को काटने का सीन हो या फिर गांधी की मूरती से चस्मा उतारने का सीन कुल मिलाकर ये फिल्म एक नए पैकट में पुराने माल की तरह है और अगर आप सहरुखान और नाजिदिन सिद्गी के फैन हैं तो आप एक बारे फिल्म जरूर देखे लंबे अरसे से रिलीज को तरस रही सहरुखान की फिल्म रई सतर और एसी के दसक की टिपकल मसाला फिल्मों की याद दिलाती है इस फिल्म का हीरो गेर कानूनी काम तो करता है लेकिन वो गरीबों का मसीह भी है इस हीरो के साथ है एक खुबसूरत हिरोईन जो हीरो की परचाई की तरह है हीरो का एक जिगरित दोस्त जो इसके लिए अपनी चान भी दे सकता है फिर एक इमानदार पुलिस ओपसर जो अपने काम को पूरी इमानदारी से पूरा करता है इन सबसे वेबस मा, अत्याचार की मारी जंता, कुछ बुरे लोग और खुब सारा एक्सन इतने मसाले के बाद एक जबदस्त आइटम नंबर जो हैलन की याद दिलाता और खून खराबे के बीच जिराहत देता है फिल्म की कहानी अस्ची के दसक के गुजरात पर अधारित है जहां रईस अपनी अम्मी के साथ रहता है गर की माली हालत बहुत खराब रहती है जिससे रईस का दिमाग सुरू सही दंदे की तरफ रहता है रईस बच्पन से ही स्कूल बैक मेर सराब रखकर सप्लाई करने लगता है लेकिन बड़े होने के बाद और खुद का धंदा सुरू करता है अपने दिमाग और निडरता से अवेद सराब कारोबारी में बड़ा नाम बन जाता है सब कुछ ठेक चल रहा होता है तभी है के सेपी मजूमदार रईस के पीछे पढ़ जाता है मजूमदार एक कड़क पुलिस वापसर है जो सराब के अवेद कारोबार को रोकने की कई कोश्टे करता है तमाम कोश्टों के बावजूद भी रईस उसकी पकर से आजाद ही रहता है कई उतार चड़ाओं से गुजरते हुए इस कहानी का अंत काफी दिल्चस्प होता है फिल्म का निर्देशन उंदा है फर्ष टाप काफी कसा हुआ है लेकिन सिकंड हाप में फिल्म आपको अजीब से रॉबिन हुड जोन में लेकर जाती है यहां अचानक से एंटी हिरो के ख्याल बदलने लगते हैं और वो मसीहा बनने लगता है सरपट भागती फिल्म हिशकोले लेने लगती है खैरियत बात करे सिनुमेटो गराफी की तो के यू मोहनन का काम कमाल का रहा है फिल्म आपको असी की दसक में ही लेकर जाती है वही इस फिल्म के वन लाइनर भी जबर्दस्त है वन लाइनर्स पर फिल्म को दर्सको की खूब तालिया भी मिलती है जब सनी लेउनी अपने आइटम नंबर लेला में लेला लेकर आती है तो दर्सक जोम उड़ते हैं वही कुछ गाने फिल्म की रबतार पेजा ही सुष्ट कर देते हैं फिल्म रईस को पूरी तरे सेरुखान की फिल्म कहने में दो राएं नहीं है उनका परदर्सन भी बहतरीन है गुसे और फूर्ती से भरे सेरुख इस बार अपनी बाहें फैलाते नहीं बलकि दूसरों को तोड़ते नजर आ रहे हैं वही नवाजुद्दीन नहीं सांधाल अधाकारी की है फिल्म में जब जब दोनों कलाकार एक फ्रेम में नजर आये रुमान चरम पर पहुँचा मुहमद जीसान अयूब अतल कुलकर्डी के साथ बाकि कलाकारों ने भी अच्छा काम किया है हाला कि पाकिस्तानी अदाकारा माहिरा महच एक सो पीस ही लगी है फिल्म का बैक ग्राउंड स्कोर बढ़िया है लेकिन बाकि गानों में सिर्फ लैला में लैला ही कहानी के हिसाब से अच्छा लग रहा है जैसे ही रईस फिल्म खतम होती है मन में सवाल आता है कि इस फिल्म की जरूरत क्या है क्यों बनाई गई है निर्माता निर्देशक सितारे आखिर कहना क्या चाहते हैं पुलिस वालों को छकाते हुए फिल्म में छाय रहने वाले हीरो की मौत अंत में पुलिस वाले की गोली से होती है। रैस की कहानी इससे ज्यादा नहीं है। नया क्या है। ना बनिये का दिमाग दिखता है और ना मिया भाही की डेरिंग। शरुक खान चले हुए कार्तोस नजराते हैं और राहुल ढुलकिया अध्यर सितारे के मद में बहेकी निसांची। कोई धंदा छोटा नहीं होता और धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। इसलिए धंद से फिल्म के लिए तारीफे और आवार्ड खरीद दे जा सकते हैं।